सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से चलिए दोस्तों सबसे पहले माँ आप सभी को दिखा देता हूं कि टाइप ओफ डेफिनेशन में से आज तक कब कब कोशन आये हैं यह देखे यह हमारा जून 2012 के अंदर कोशन आया था और यहाँ पर हमने इंगलिस और हिंदी दोनों में दिया हुआ यहाँ आप देख सकते हैं उसके बाद दिसंबर 2012 के अंदर कोशन आया था और दोस्तों यह जितने वी कोशन है उन सभी कोशन आया है और उसके बाद में अगस्त 2016 में इसमें से question आया है दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं theoretical videos देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक old year question paper देते हैं with topic wise question जैसे कि आज तक research के question आ चुके हैं teaching के question अलग रखे हैं communication के अलग रखे हैं इस तरी के से सभी 10 unit के question हैं आपको अलग लग किये हुए मिलेंगे इसके साथ साथ दोस्तो हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस whatsapp number पे contact कीजिए तो अब बात करते हैं दोस्तो definition क्या होती है और इसके कितने तरह के type होते हैं definition करने से पहले दोस्तो हमें यह पता होना चाहिए यह जो दो ट्रमें के बारे में हमें पता होना चाहिए सबसे पहली ट्रम है definition इसका मतलब है दोस्तो जिस ट्रम को हमें define करना हो उसे हम क्या कहते हैं और जिस ट्रम को define करके बताया जाता है यानिकि यह क्या है क्रम को define करके बताना वो क्या कहलाता दोस्तों वो कहलाता डेफिनेंस कहलाता है तो यह जो मुखे जो चीजे वह आपको पता होनी चाहिए और उसके बाद है दोस्तों हमारा type of definition definition कितनी तरह की ओती है logical reasoning के अंतर सबसे पहले जो definition आती है दोस्तों हमारे पा आदो कि अगर आपको जैसे कि यूजी सिनेटिया जे रफ क्वालिफाइग करना है तो आपको इंगलिस और हिंदी में चीजे आना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि हिंदी के अंदर काफी नाम ऐसे होते हैं जो हमें confuse कर देते हमें पता नहीं चलता है इसलिए हमें डेफिनेशन जो डिक्सिनरी में हो उसे हम क्या कहते हैं और इसके अंदर कुछ बाक्ते होते हैं यह हमें ध्यान रखनी जरूरी है कि यह या तो सही होगी या फिर गलत होगी या इसके अंदर दोनों बाते होगी या तो ये सही होगी या गलत होगी या सच होगी या जोट होगी ये चीज़ आपको धियान रखना जूरूरी है क्योंकि इसमें इसी तरीके से पूछा जाता है कि एक ऐसी definition जो या तो सही है या गलत है उसे किस तरह की definition हम कहेंगे और यहाँ पर आप क्या मीनिंग है उससे हमें मोटा मोटा पता चल जाता है कि किसका क्या मतलब यानि की काफी हद तक हमारा जो कन्फीजन हो दूर हो सकता है अब जैसे कि हमारे यह दिया है पुष्टक है पैन है चेर है और भी काफी तरह की चीज़े हैं जो डिक्सेनरी में दी हुई होती है इसी परिभासा कहलाती है अब देखे दोस्तों अभी यही बात हमने की थी ना कि ऐसी डेफिनेशन जिसके अंदर ऐस परश्टा खतम होती हो तो उसे हम क्या कहते हैं लेजिकल डेफिनेशन कहते हैं और यही बात इन्होंने इस कोश्चन के अंदर पूछी हुई है तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वह रहा हमारा साप्दिक परिभासा याने कि लातिकलल होगा और इसका इस से आप बिल्कुल असानई से कोशन कर सकते हैं आगे देख रहतवी के आए कि यह बेफिनेशन क्या होतीए सबसे पहले हम हम हिंदी में भी देख लेते हिने में है इसका मतलब सवनिर्दिष्ट यानि कि ऐसी परिभासा जो हम खुद बनाते अपनी तरफ से इजाद करते उसे हम कहते हैं अब देखे इसके इंदर क्या होता है यानि किसी ट्रम को अपनी और से कोई नई परिभासा देना जिसका अर्थर डिक्शनरी में ना दिया हो यानि कि इसी परिभासा या ऐसी ट्रम जो हमें डिक्शनरी में ना मिले और उसे हम अपने आप खुद तरी खुद बनाएं जैसे कि आज कल आपने काफी चीज देखे होगी जैसे गुड मॉर्निंग के लिए हम जी एम लिख देते हैं वाटसप के अंदर तो उसका जी एम का अगर देखोगे तो डिक्शनरी में कोई खास मतलब नहीं है लेकिन हम अपनी तरफ से यह चीज बना देते हैं और विए जैसे सेल्फी हो गया इमोजी हो गया और जैसे चैट के अंदर एफ आरेंडी फ्रेंड लिख देते हैं गुड नाइट लिख देते हैं प्लेज एटीसी इ जैने कि ऐसी प्रिभासा दोस्तों जिसका डिक्शनरी में कोई अस्तिताव नहीं है या नहीं था और इसके अंदर जो खास बात दोस्तों वो याद रखने वाली यह है इस तरह की प्रिभासा को ऐस विकार किया जा सकता है यह रिजेक्ट हो सकती है लेकि इसे सत्ते या ऐस सत्ते साबित नहीं कर सकते क्योंकि इसका अस्तित्तों डिक्शनरी में नहीं दिया हुआ होता तो इसमें जो खास बात याद रखने वो यह है दोस्तों इसे या इसे ऐसे किया जा सकता है अब देखिए जैसे हमने कहा कि एफ आर एंडी फ्रेंड तो इसे हम रिजेक्ट कर स हम इसे प्रूफ नहीं कर सकते कि यह मतलब होता या नहीं होता क्योंकि इसका जो इसका जो प्रूफ है दोस्तों वह हमें डिक्सिनरी के अंदर नहीं है अब देखे किसी इस जीज को सत्य या ऐसत्य साबित करने के लिए हमारे पास दूसरा alternative proof होना चाहिए तो जो हमारी ये जो होती है दोस्तो हमारी stupulative definition इसके अंदर हम इसको ना ही तो सत्ते और ना ही ए सत्ते थाबित कर सकते अब देखे दोस्तो इसमें से जो question आया है एक सव निर्मित परिभासा होती है सदेव सत्ते सदेव ए सत्ते कभी सत्ते कभी ए सत्ते तो इसका जो answer है दोस्तो वो अड़ी नए सत्ते और नही ए सत्ते और यही बात हमने इसके अंदर पढ़ ही थी तो दोस्तो इस तरीके से इसमें से question पूछे जाते हैं और यहाँ पर आप English हिंदी में पढ़ सकते और यह जो question हम कर रहे न दोस्तो यह वही question है जो हमने सबसे पहले आपको बताये थे जैसे दिसंबर 2013 में आ लिए जैसे दिसंबर 2015 में आ लिए यानि कि repeated question है दोस्तो यह और आगे हम देखते दोस्तो आगे है हमारे पास एक ओर इसमें से question आया है अर्थ पुरुण परिभासा जिसे सोच समझ कर कुछ परितीकों के लिए निर्दिष्ट किया जाता वह कहलाता है इसे क्या कहेंगे सव निर्मित परिभासा यानि कि ऐसी परिभासा जिसे कुछ सोच समझ कर कुछ परितीकों के लिए हम define करते तो उसे हम क्या कहते है सव निर्मित परिभासा कहते हैं अभी जैसे वो था ना good night के लिए gd लिख देते है good night तो ये हमने अपने अपने सहूलियत के लिए ये बनाया है और आगे दोस्तों हमारे पास आगे है प्रिशाइजिंग definition अब देखे ये definition क्या होती इसके अ एक सब्द का अलग अलग अर्थ हो सकता है जैसे कोई सरकार किसी वैक्ति को ग्रीव कहने के लिए उसको आर्थिक मापदंड से प्रभासित करती है अब देखे ये जो हमारी प्रिशाइजिंग definition होती इसके अंदर क्या होता दोस्तों इसमें किसी वी चीज को अच्छे तरी देता कि मैं यार बहुत गरीब हूं लेकिन जो सरकार है सरकार अपने मापदंड के अनुशार डिसाइड करेगी कि कौन गरीब है और कौन अमीर है तो इस तरह की जो परिभासा अक्ति उसे हम कहते हैं प्रिशाइजिंग definition कहते हैं आगे दोस्तों हमारे पास persuasive definition अब देख देते हैं ऐसी परिभासा को persuasive definition कहते हैं या फिर विश्वा सौत पादत परिभासा कहते हैं देखिए इसके अंदर हम एक एक जामपल लेके चलते हैं जैसे अभीताव बच्चन एक कलाकार है लेकिन लोग उन्हें वोलिवूड का सेहनसा कहकर बुलाते हैं अब देखिए ज इसी तरी के से जैसे सचींते अंदूलकरThis एक क्रिकेटर हैं लोग भावना में यह कभव्या क्रिकेटर नहीं है बहें क्रिकेट के भगवान है। दोस्तों किसी भी चीज़ को जोब हम बढ़ा चढ़ा कर कहते तो उसे हम क्या कहते हैं और इसमें से कोशन आया दोस्तों ये देखें ये कोशन है निमलिखित परिभासा की प्रकर्टि निर्धारित कीजिए भुरुन अत्या का अर्थ निर्दोस लोगों की निर्मम हत्या है है अगर हम भून हत्या का डिक्सिनरी के इंदर मिनिंग लेकिन यहां पर क्या है कि हमने भावना में बह mans को की अब सभी prim Caleb से धों निर्मम वी झोटा उस्टव इसने तो आँ है में लिया तो ओन ही लोग यारि कि बड़ा आदमी तो नहीं बना न तो यह जो में अपने तो इसे हम क्या कहेंगे दोस्तों विश्वास उत्पादक definition कहेंगे तो इस तरीके से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से definition कर शकते हैं और इन में से कोई भी कोशन आता है तो आपको किसी भी तरह से confusion होने की जरूरत नहीं है और आगे दोस्तों हमारे पास theoretical definition अब देखिए इ क्या होता हुता है इस तरह की परिभासा में हम किसी वी वस्तु चीज को विग्णिक त्रीके से परिभासित करने की कोसिस करते हैं अब देखिए हमारे पास कई चीज़े हो सकती हैं में कुछ को और शमाजिक तरीके से उसको हम कुछ और कहेंगी जैसे कि यहाँ पर एक एक एक्जामपल लेके चलते हैं जैसे जल को हम समान्य भासा में पानी कहते हैं लेकिन विज्ञानिक रूप से उसको हम H2O कहेंगे दोस्तों तो इस तरीके से यानि कि ऐसी कोई भी परिभासत जिसको को हम scientific रूप से define करें तो उसे हम क्या कहेंगे theoretical definition उसे कहा जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों ये सभी definition है तो दोस्तों ये थी आज की हमारी type of definition मैं आसा करता हूँ आपको सभी definition समझ में आ गई होगी और दोस्तों अगर किसी भी दोस्त का कोई सवाल जवाब है तो वह आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट वॉक्स के जरीए और अगर आपको हमारी वीडियो रियल में अच्छी लगी तो इस वीडियो को की हमारी आने वाली वीडियो बढ़ ही असानी से हैं लो नमस्काल दोस्तों मेरे नमर रहतास निमी और आप सभी का सवागत हमारे यूट्यूब चैनल लिमीजी नेट पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लोजिकल रेजिनिंग एंजर स्केर ऑफ उपोजिशन के बारे हैं दोस्तों यहां से काफी तरह के कोशन आते हैं जो हमारे लिए करना बहुत ज्यादा ज़रूरी है और यह जो टोपिक है काफी दोस्तों को का हम उसानी से कर सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखने पा कि यह टॉपिक आपको अच्छे से समझ ले आसके तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं स्केर ऑफ ओ पोजिशन के बारे में दोस्तों सबसे पहले हमें स्केर ऑफ ओपोजिशन के बारे में पता होना चाहिए तभी हम आगे समझ पाएंगे देखिए सबसे पहली जो definition आती है हमारे पास universal positive के आती है universal positive के अंदर क्या होता है दोस्तों जो हमारे पास जो भी चीज होती है उन्हें हम सभी की सभी चीज जो को हम positive तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं जैसे कि यहां पर देख सकते हैं कि all balls are strong यानि कि हमने माल लिया कि सारी की सारी balls होती है strong होती है अगली जो आते हैं दोस्तों वो आती है हमारे पास universal negative के अंदर क्या होता कि यह इसके अंदर सभी की सभी चीजों को हम negative माल लेते हैं जैसे कि no balls are strong यानि कि कोई भी ball strong नहीं है आगे आता है दोस्तों युनिवर्सल पे स्वरी पर्टिकुलर positive पर्टिकुलर पोजिटिव के अंदर क्या होता है दोस्तों हम कुछ चीजों को positive तरीके से मांते हैं जैसे कि some balls are strong ठीक है और आगया तर दोस्तों हमारे पास particular negative पर्टिकुलर पोजिटिव के अंदर क्या होता है दोस्तों कुछ चीजों को हम भी कर यानि कि negative तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं जैसे कि यहां पर आप देख सकते कि some balls are not strong तो दोस्तों यहां से आप अच्छे से समझ गए होंगे कि universal positive क्या होता है यूनिवर्स नेगटिव क्या होता है particular positive और particular negative क्या होता है दोस्तों यह हमारे लिए समझा बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इसी के base पे हमारे आगे question आने वाले है तो चलिए हम आगे देखते हैं कि इस base पे किस तरह के question बन सकते हैं और किस तरह से हमें topic क करना है दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले आता है कंट्राडिक्टरीज कंट्राडिक्टरीज के अंदर क्या होता है दोस्तों यह हम देखते हैं इसके अंदर क्या होता है दोस्तों अगर हिंदी में हम लेके चले तो इसके अंदर होता है एक दूसरे के विरोधी विरोधा भा कर दोट होते हैं यह यह नहीं हमने पूरा का पूरा example लेहा पते हैं यह झी इकजक्ड का है यह कहरा कि all balls are strong यह कहदा की खार की सारी भॉल होतें हो हो स्ट्रोंग होती है यह नहीं ही कह रिक है तो से अब बॉल्स आर कर रहे यह यहनुदि यह कि एक स्णाल करें हैं कि यह कहँरा कि मैं सही हूँ और यह कहरा कि मैं सही हूँ तो इन दोनों के अंदर क्या होता दोस्तो विरोधा, भास होता है एक दूसरे के बिल्कुल, अपोजित रहे होती है यह चीज़े ठीक है और इसी तरह से हम इसके अंदर देखते हैं E और I के अंदर E क्या होता है एन हमने बताय था कि युनिवर्सनल लागिटिव होता है इसके अंदर ये लड़का कहे रहा है ब्लैक लड़का ये कहे रहा कि no balls are strong कोई भी balls strong नहीं होती जब कि यह जो ओरत है यह कहरे है कि some balls are strong यह कहरे है कि कुछ balls strong होती है तो यहां भी हम देख सकते हैं दोस्तों यह दोनों एक दूसरे की बातों का विरॉध कर रहे हैं यहां पे ठीक है तो यहां से आप बिलकुल असानी से देख सकते हैं किस तरह से यह हमें समझने हैं और इसके अंदर क्या होता है दोस्तों contradictories के अंदर यह होता है कि एक सही है तो दूसरा गलत होगा यह हमने देख लिया दोस्तों कि अगर ए सही है तो ओज़ वो गलत होगा अगर ए सही है तो आई गलत होगा तो इस तरह से यह होता है अगला के अगर एक गलत है तो दूसरा गलत है और दोनों एक साथ सही या गलत नहीं हो सकते ये बात भी सही है दोस्तों कि दोनों एक साथ या नहीं तो वो सही हो सकते और नहीं गलत हो सकते दोस्तों आप यह जो पिक्चर मैंने दी है यहाँ पे इसको अच्छे से देखना और यह जो बाते हैं यहाँ पे यह लिखी हुई है इनको पढ़ना आप बिलकुल असानी से आपको यह समझ में आ जाएगा अगर आपको यह PDF लेनी है यह जो मैंने दिखा रखें वीडियो में तो यह ले सकते हैं इसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और देखते हैं दोस्तो और इसके अंदर क्या में इंपोर्टेंट चीज होती है इसके अंदर यह भी एक अंडिटर्माइन है यानि कि कोई result नहीं निकल रहा है एक का तो दूसरी भी अंडिटर्माइन होगी यानि कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तो हमें नहीं पता कि सभी की सभी बोल स्ट्रोंग है या अन्स्ट्रोंग है किस तरह से हमें नहीं पता तो हम वो का आंसर नहीं निकाल सकते हैं इसी तरह से अगर हम E नहीं पता है तो हम I का आंसर भी नहीं निकाल सकते हैं इस तरह से दोस्तों अगर एक undetermine होगी तो दूसरी भी undetermine ही होगी तो दोस्तों यहां से आप समझ सकते हैं और इस पर किस तरह के question बने हैं वो भी मापको अभी दिखाऊंगा तो पहले हम इनको समझ लेते हैं अगला आगे हमारे पास आता है दोस्तों subaltern subaltern के अंदर क्या होता यह हम देखते हैं देखिए इसके अंदर क्या होता है number one point a सही है तो i सही होगी लेकिन i सही है तो जरूरी नहीं कि a सही होगी यह देखिए हम इसे समझने की कौसिश करते हैं कि यह क्या कहना चाहरा है यह देखिए ये हम बात मानके चलते हैं कि all ball are strong ये बात हमने मानने वे ये बात true है तो अगर ये बात true है तो इसका जो opposite दूसरी क्या चीज होगी some ball are strong ये बात भी सही होगी यानि कि ये भी सही होगी और ये भी सही होगी यह तो दोस्तों बिल्कुल common understanding के बात है बिल्कुल असानी से हम समझ सकते हैं और आगे हम देखते हैं आगे क्या है और इसी तरह से दोस्तों इसके अंदर E और O के अंदर आता है इसके अंदर relation यह देखते हैं यह दोस्तों यह गलत लिखा और यह नहीं है यह देखिए इसके अंदर क्या होता E low balls are strong यानि कि कोई भी ball strong नहीं है ये इसने कहे दिया कि कोई ball strong नहीं है तो इसका जो O है यह आ सकता है दोस्तों कि some ball are not strong यह हम कह सकते हैं कि कुछ ball strong नहीं है तो यहां से आप बिल्कुल लाशानी से समझ सकते हैं और इसके अंदर देखते हैं कि और क्या है ई सही है तो ओ के सही होने का संदे है लेकिन ओ सही है तो जरूरी नहीं कि ई सही होगा अब देखी दोस्तो एक बात तो हमने समझ ली कि ई सही है तो ओ सही हो सकता है ठीक है लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि सही हो ही हो अब देखी इसक इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ बोल स्ट्रोंग नहीं है यह हम कह सकते लेकिन दूसरा इसका मतलब क्या है निकल रहा है दोस्तों कि कुछ बोल स्ट्रोंग नहीं है इसका मतलब क्या हो कि कुछ बोल स्ट्रोंग है अगर कुछ बोल स्ट्रोंग है तो क्या हुआ जो ई है वो ग definite रूप से नहीं कह सकती कि ये सही होगा ही होगा लेकिन इसके अंदर हम बिलकुल सही तरीके से कह सकते थे कि ये अगर all ball are strong है तो some ball are strong होगी और और देखते हैं दोस्तों और इसके अंदर क्या होता है ये तो होगा हमारा truth downward होया ये देखे truth downward और false upward की भी बात करते हैं इसके अंदर क्या होता है अब ये देखे इसके अंदर ये देखे अगर ये कह देता कि some ball are strong ये बात इसकी गलत निकल जाती है some balls are strong ये बात गलत निकल जाती है तो इसका मतलब क्या होगा यह जो उपर वाली बात है यह भी बिल्कुल सही होगी यानि कि सारी की सारी बॉल भी स्ट्रोंग नहीं होगी ठीक है तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा समझने की जरूरत है दोस्तों कि अगर यह बात गलत निकल जाती है सम बॉल आर स्ट्रोंग इसका मतलब क्या हुआ कि सम बॉल आर स्ट्रोंग यह गलत है यह मान के चलते हैं तो इसका जो अपोजिट क्या होगा कि सभी की सभी बॉल है वो भी स्ट्रोंग नहीं होगी दोस्तों यहाँ पे यह थोड़ा सा यह जो टोपिक है थोड़ा पेचिदा टोपिक है ये आपके समझ में साइद नास के लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान देने की कौशिश करोगे तो ये आपके बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा तो दोस्तों ये जो पिक्चर मैंने दी है यहाँ पे इसे आप देखने की कौशिश करना यहाँ पे आप वीडियो रोक सकते हैं यहाँ ठीक है और ये जो पिक्चर है ये भी आप देख सकते हैं पीडियो डाउलोड करने लेना आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी अब हम आगे बात करते हैं दोस्तों नमबर थरी पे Contraries Contraries इसके अंदर क्या होता है दोस्तों और इसे हम Contrary भी कहते हैं इसके अंदर क्या होता है दोस्तों इसमें हम देखते हैं कि इसके अंदर होता है A और E का Relation हम देखते हैं all balls are strong, no balls are strong इन दोनों का relation देखते क्या होता है दोनों एक साथ सही नहीं हो सकती लेकिन दोनों के कुछ टाइम के लिए गलत होने की संभाव नहीं हो सकती है देखिए इसे हम किस तरह से समझेंगे कि एक जो नड़का है वो कहरा कि all balls are strong, दूसरा लेड़का कहना कि no ball are strong, दोस्तों ये तो बिल्कुल ही opposite बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि हम यहाँ पर अगर answer निकालने की कौसिस करें तो क्या होगा result या तो ये बंदा सही होगा और या फिर ये बंदा सही होगा लेकिन दोनों के दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते यह देखें दोस्तों यहाँ पर हम समझने की कौसिस करते हैं या तो उपर वाला बंदा सही होगा और नीचे वाला गलत होगा ठीक है या फिर उपर वाला गलत होगा और नीचे वाला सही होगा ठीक है यह बात अब समझ रहें लेकिन दोनों के दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते यह नहीं कि एक बंदा कह रहा कि सारी के सारी बोल स्ट्रोंग है दूसरा बंदा कह रहा कि कोई भी बोल स्ट्रोंग क्या है तो यहां से भी आप यह पढ़ सकते कि तीनों के तीनों जो बाते इसने जो यह लिखी है यह तीनों के तीनों पाइंट यहां पर लिखे हुए यही मैंने तीनों के तीनों पाइंट यहां पर आपको समझा दिये हम समझने की कोसिड करेंगे हम आगे हैं, हमरे पास अंबर 4 सब कंट्रेरीज सब कंट्रेरीज के इंदर की होता है दोस्तों हम रिलेसन लेतें आई को का या आई की से कहते है समवोलार स्ट्रोंग यानि की पर्टिकुलर पॉजिटिव और particular negative देखिए इसके अंदर हम देखतें कि क्या संभावना होती है क्या होता है इसके अंदर इसके अंदर सबसे पहला जो point आता है इसके अंदर कहा है I और O दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकते लेकिन सही हो सकते हैं देखिए इसका क्या मतलब है कि एक जो नड़की है ये कह रही है कि some ball are strong दूसरी कह रही है कि some ball are not strong ठीक है तो ये दोनों की दोनों बात एक साथ सही हो सकती है अब देखिए इसने कह दिया मान के चलते हैं कि some ball are strong इसने कह दिया कि कुछ ball होती है वो strong होती है तो इसका मतलब क्या हो गया है कि ये दोनों की दोनों एक साथ सही हो सकती है लेकिन दोनों की दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकती यहां से आप इस बात को समझने की कोशिश करना आप पे ये बात बिल्कुल अच्छे से समझने आ जाएगी तो दोस्तों ये चार तरह की बाते हो कतनों के उधिस्य और विध्य की सब्दावली यदि ऐसी है कि एक की सब्दावली दूसरे का निशेद करती है यानि कि वो क्या करती है विरोध करती है एक दूसरे का विरोध करती है तो उन दोनों के बीच का संबंध क्या कहलाएगा चीक यहां पे हम इंगलीज में पढ़ते if two prepositions having the same subject and predicated term are such that one is denial of the other यानि कि एक जो definition है दूसरे का विरोध अवास कर रही है तो वहाँ पर क्या होगा अभी हमने पढ़ा था दोस्तों वहाँ पर क्या होगा contradictories होगा तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं आपको एक पर यह दिखा देता हूँ यह देखी कि हमने contradictories किया था सबसे पहला किया था कि एगर सही है तो जो ओ होगा वो गलत होगा यानि कि यह एक दूसरे का विरोध करते हैं तो दोस्तों यहाँ से इस तरह से question पूछे जाते हैं यहाँ से आप बिलकुल असानी से देख सकते हैं और आगे हम question देखते हैं कि आगे किस तरह से question पूछे जाते हैं question number 17 है इसके अंदर क्या है यदि दो प्रतिवितिया में से दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकती परन्तु दोनों एक साथ सही हो सकती है तो उन दोनों के बीच का संबंद क्या है दोस्तों अभी हमने किया था थोड़ी देर पहले आई और ओ के बीच में संबंद ये क्या कह रहा है कि दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकती है ये देखी कि दो definition है वो एक साथ गलत नहीं हो सकती लेकिन सही हो सकती है तो वहाँ पर क्या होगा ये हमने किया था आई और ओ का जो रिलेशन किया था यानि कि some world are strong हो सकती है और some world are not strong हो सकती है यहाँ पर हमारे जो answer आएगा दोस्तों हो आएगा सब contrary यहाँ पर इसका answer आ जाएगा तो यहाँ पर आप बिलकुल असानी से देख सकते है किस तरह से question पूछ रहे है आगे देखते है दोस्तों आगे किस तरह का question आया है question number 14 देखते है निमन लिखित में से कौन सा कथन इस कथन के विपरीत है कुछ व्यक्ति इमानदर नहीं होते ठीक है अब देखे दोस्तों इसने कहा है कि देखे यह है कि कुछ व्यक्ति इमानदर नहीं होते कुछ व्यक्ति इमानदर नहीं होते तो किसे हम क्या कहते है O होता है वो some balls are not strong particular negative होता है तो particular negative का जो opposite होता है वो क्या होता है दोस्तों all balls are strong तो इसका यहाँ पे क्या निकल के आएगा दोस्तों यहाँ पे अगर हम answer देखे तो सभी व्यक्ति इमानदर होते है दोस्तों यहाँ पे आप थोड़ा सा समझने की कोशिस कीजिए कुछ व्यक्ति इमानदर नहीं होते तो यह क्या हो गया हमारा O हो गया particular negative हो गया और particular negative का opposite क्या होता है कि सभी व्यक्ति इमानदर होते है यानि कि universal positive होता है यहाँ से तो दोस्तों यहाँ पे आप इसके इसे समझने की कोशिस कीजिए आपको बिल्कुल असाने इसे समझ में आ जाएगा और आगे हम देखते हैं आगे किस तरह का question है यह देखिए निमन लिखित में से कौन एक दूसरे के विरोधी है सही कूट चैन कीजिए और जो सही उत्तर का परतिनी दित्ताओ करते है अब यह देखिए दोस्तों यह भी वही है contradictories के अंदर से question है कि जो एक दूसरे का विरोध करते है सबसे पहले हमें देखना है कि एक दूसरे का विरोध कौन कौन से करते है हमने अभी पढ़ा था A और O विरोध करते है और E और I विरोध करते है एक दूसरे का ठीक है यह यहाँ पर आप देख भी सबते ही हमने ग्राफ बनाया हुआ रिना व्यों जो एक दूसरे का इंहां जमने रिम करते है कि ए और ऊकुम सी है, अब देखतेğिते हैं, जैसे इसमेंसर दिया ए और ऐसी देखते हैं कि सभी कविध दार्शनिक होते है यह क्या हो गए दोस्तों हमारा A हो गया ठीक है आगे देखते हैं C कुछ कभी दार्षनिक नहीं होते हैं कुछ कभी दार्षनिक नहीं होते हैं यह क्या हो गया दोस्तो हमारा O हो गया ठीक है और यहां पर देखिए ग्राफ के अंदर क्या होता है जो एक दूसरे के विरोधी होते हैं और जो और वो एक दुसरे के विरोधी होते हैं तो यहां पर जो हमारा अंसर आएगा दोस्तों वो आजाएगा ए और सी का यानिकि ऑप्शन नमबर थरीस आंसर आजाएगा दोस्तों आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सक अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के लाइव मॉक टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्श जोन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्टसप नमबर पर कॉंटक्ट कीजिए किस तरह से कर सकते हैं मैं आपको लाइव सॉल करके दिखाऊंगा तो इस वीडियो को पूरा देखना ध्यान से देखना दोस्तों करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है और एक बार फिर से बता देता हूं देखिए सबसे पहले आता ह दोस्तों हमारे पास से यूनिवर्सल पोजिटिव यूनिवर्सल पोजिटिव क्या होता है दोस्तों ओल बॉल आर्श्ट्रोंग यानि कि जिसके अंदर सभी चीजे सत्ते माने जाती हूं उसे हम क्या कहते है यूनिवर्सल पोजिटिव कहते है और इसे ए से डिनोट करते ह फिर आता है दोस्तों हमारे पास यूनिवर्सल नेगिटिव के अंदर क्या होता है कि सारी की साधी जो चीजे उनको हम गलत मानके चलते हैं जूट मानके चलते हैं यानि कि नेगिटिव तरीके से लेके चलते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं यूनिवर्सल नेगिटिव कहते हैं और उसे denote करते हैं इसे और उसके बाद आता है दोस्तों हमारे पास particular positive अब देखिए particular positive के अंदर क्या होता कि कुछ जो समान होता है कुछ चीजे होते हैं वो सही होते हैं और कुछ गलत होती है तो इसके अंदर क्या होता particular positive के अंदर कुछ चीजों को हम सही मानते हैं और particular negative के के आंदर कुछ चीजों को हम गलत मानते जैसे कि यहां पर इनों ने लिखा कि sound will are not strong यांद कि particular negative के आंदर कुछ को गलत और particular positive के आंदर कुछ को सहीं मानते ठीक है यह चीज़ आपको ध्यान से रखना याद रखना बहुत ज्यादा जुरूरी इन्हीं की वेच पे अपना पूरा का पूरा कोश्चन होगा तो चली दोस्तों अब हम आगे देखते हैं और उसके बाद में दोस्तों एक कोर जो कॉन्चेप्ट है जो हमें याद रखना है च्यार श्टेप है इसके अंदर वो याद रखने जुरूरी है अब देखिए सबसे पहले आते हैं हमारे पास contradictory किसे कहते दोस्तों जो एक दूसरे के विरोधावासी हो यहाँ पर हमने color दे रखा यह color देख सकते हैं और यहाँ पर यह arrow दे रखे color वाली यह हमें देखना है देखिए contradictories के अंदर क्या होता जैसे मैंने all ball are strong तो यह किसके विरोधावासी होगी some ball are not strong यानि कि एक बंदा है वो कहरा कि सारी की सारी ball है वो strong है और दूसरा बंदा कहरा कि कुछ ball strong नहीं है तो उन दोनों की जो बाते वो दोस्तो एक दूसरे के विप्रीत है एक दूसरे का विरोध कर रही है उसके बाद है दोस्तो हमारे पास subaltern subaltern के अंदर क्या होता है दोस्तो एक चीज़ सही है तो दूसरी चीज़ भी सही होगी अब देखिए इसके अंदर all ball are strong रोजोंग होगी Onesthird हो चलागे दोस्तो अब हम अपना सबसे पहला कोशन करने से पहले हमें इह पता होना चाहिए की जो कफन दिया उसकी प्रकुर्टि यानि कि उसकी nature किस तरह की है जैसे चाइस अब को बता है था कि a है जो हमारा universal positive है is है वो हमारा universal negative है i जो है हमारा वो particular positive और o जो है हमारा वो particular negative है तो इसके अंदर कुछ व्यक्ति इमानदार नहीं होते तो वो हो जाएगा हमारा particular negative अब देखे अब इसमें हमें देखना कि कौन सा जो कतन है वो इसके विपरीत होगा ठीक है और अभी मैंने आपको बताया था थोड़ देर पहले कि जो विपरीत होता है उसके अंदर हम क्या करते हैं देखें मैं आपको दिखा देता हूँ ये हमने देखा था इसके अंदर जो contradictories जो होते वो एक दूसरे के विपरीत होते है contradictories के अंदर जो हमारा particular negative होता है वो विपरीत किसके होता है यूनिवर्सल जो positive होता है उसके हमारे विपरीत होता है ये चीज़ मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाई आप हमारी पहले की जो सुबह की जो वीडियो है वो देख सकते उसमें आपको अच्छे से समझ में आ सभी के सभी जो वैकती है वो इमानदार होते है तो इस तरह से बिलकुल असानी से ये question हम कर सकते हैं दोस्तों और आगे हम जैसे जैसे question करेंगे तो आपको और अच्छे तरीके से ये concept समझ में आने लगेगा और किसी भी तरह की कोई दिक्कत होते तो आप हमसे पूछ सकते comment box के जरीए और अभी आप थोड़ा धहरिये रखे हम आगे और भी question करने वाले हैं तो उनमें आपको अच्छे से concept समझ में आ जाएगा चलिए दोस्तों अब हम अगला question देखते है हमारा इसके अंदर इन्होंने कहा है कि यदि इस कथन को सत्ते मान लिया जाए कि अधिकतर विद्यारती आग्याकारी होते हैं तो निमलिक्त में से कौन से एक कथन युगम को सही माना जा सकता है अब देखे इसमें क्या कहा है इसने वही बात मैं आपको कहता हूँ कि सबसे पहले हमें कथन को समझना चाहिए कि कथन का जो nature वो क्या है इसने कहा है कि अधिकतर विद होगा आई का मतलब है particular positive यानि कि अधिकतर विद्यारती हमारे आग्याक्यारी होते हैं यह हो गया आई और उसके बाद हम देखते कि इन में से कौन कौन से कथन है वो सही हो सकते हैं अब चली हम इसके option देखते हैं option में से कौन सा option सही होगा अब देखे इन्होंने सबसे पह अंसर नहीं दे सकते हमें कथन देखना है अब option number two सभी विद्यारती आग्याकारी होते हैं अब देखे इसमें यह चीज आतो रही है देखे ओ इन्होंने कहा है कि अधिकतर विद्यारती आग्याकारी होते तो इससे कुछ संभावना बनती है कि सभी के सभी विद्यारती हमा इसने काया कि अधिकतर विद्यार्थी आज्याकारी होते तो इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ विद्यार्थी जो है आज्याकारी होते ये बिलकुल इसकी बात सही है कुछ विद्यार्थी आज्याकारी नहीं होते ये बात भी इसकी बिलकुल सही है दोस्तों क्यूंकि हमने एक पीछे किया था उसके अंदर मैं आपको दिखा रहा हूं ये देखी हमारा ये जो होता है सब कंट्रेरिज जो होता है उसके अंदर क्या होता है कि अगर आई सही है तो ओ भी हमारा सही होगा ये चीज मैंने आपको बताए थी सब कंट्रेरिज के अंदर अगर हमारा यूनिवर दोस्तों वो आएगा C आएगा 4 & 3 यानि कि यह आएगा कुछ विद्यार्थी आग्याकारी होते और कुछ विद्यार्थी आग्याकारी नहीं होते तो इस तरह से दोस्तों बिलकुल असानी से आप यह कोशन कर शकते हैं आगे देखते हैं आगे हमारे पास है दो अभी कथनों के उदेश से और विधे की सब्दावली यदि ऐसी है कि एक की सब्दावली दूसरे का निसेद करती है तो उन दोनों के वीज़ का संबंद क्या कहलता है अब देखिए एक दूसरे का निसेद मतलब यानि की एक दूसरे का विरोध करती है तो उसे हम किस तरह की सब्दावली क करती है कंट था दोस्तों की जो कंट्राडिक्टरीज जो होती है वो ए ओ का विरोध करती है और इस तरह ऐसे बिल्कुल असानी से कॉच्छन कर सकते हो और आगे देखते दोस्तों आगे हमारा है आगे कॉच्छन नंबर सत्रा यह हमने साइद कर लिया हाई यह अब देखी कॉ गलत नहीं हो सकती पर दोनों एक साथ सही हो सकते उन दोनों के बीच का सम्मंद क्या है अब देखे दोस्तों यह बात मैंने आपको अभी बताई कि दो ऐसे कथन जो सही हो सकते एक साथ लेकिन गलत नहीं हो सकते उसे हम क्या कहेंगे उसे हम सब कंट्रेरिक कहेंगे अब दे देखिए यह हमने कहा था कि some both are strong तो इसका मतलब क्या होता है some both are not strong तो यह क्या होगा हमारा subcontraries होगा इसका answer यानि कि ऐसे कथन जो दोनों के दोनों गलत नहीं हो सकते दोनों सही हो सकते उसे हम क्या कहेंगे subcontraries कहेंगे तो इसका जो answer आएगा दोस्तों वो हमारा B answer रही थी यानि कि कुछ व्यक्ति इमानदार है कुछ व्यक्ति इमानदार नहीं है इस दीके से भी इसको हम समझ सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते कि कितनी असानी से जो question है हमारे हो रहे हैं चलिए दोस्तों अब हम question number 30 देखते हैं जुलाई 2016 के अंदर यह question आया था यह बात गलत है अब देखें सबसे पहले यह ड्रो कीजिए सभी चोर गरीब होते यह हमने ए मान लिया सभी चोर गरीब होते यह बात यह कहरा कि गलत है यह बात क्या है गलत है सभी चोर गरीब होते यह बात गलत है तो निमनलिक्त में से कौन सा कथन सही होगा वो हमें बता अगर गलत होतो हमारा क्या होगा पर्टिकुलर नेगिटिव हमारा सही होगा यानि कि ओ जो है हमारा वो सही होगा तो में क्या आता है वो आता कि कुछ चोर गरीब नहीं होते छलिए मैं आपको अच्छे से समझाने के लिए दोबारा फिर अपने चाठ के उपर लेके चलता हूँ अब देखी इसके अंदर कंट्रेरीज के अंदर क्या होता है ओल बॉल आर स्ट्रोंग तो इसके जो विपरीत होता वो क्या होता है दोस्तो सम बॉल आर नोट स्ट्रोंग ये होता है तो इस तरीके से बिलकुल असानी से ये कोशन कर सकते हैं दोस्त हमसे पूछ सकते हैं हमारे जो WhatsApp नमबर है दोस्तों यहाँ पर यह दिया यहाँ पर भी आप हमें सवाल जवाब कर सकते हैं और हमारा paid group भी जोइन कर सकते हैं और चलिए अगला question देखते हैं यह है अगस्त 2016 में आये था यदि दो अभी कथन इस परकार संबंध हो कि वे दोनों गलत नहीं हो सकते हलांकि वे दोनों सही हो सकते हैं तो उनके संबंध को क्या कहेंगे यह question दोस्तों हमने अभी किया है और यह question दोबारा फिर repeat हो गया अब मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले यह देखते कि ये देखो इसे नहीं क्या क्या है वे दोनों गलत नहीं हो सकते और वे सही हो सकते यानि कि दोनों के दोनों क्या है गलत नहीं हो सकते दोनों के दोनों सही हो सकते तो उसे हम क्या कहेंगे तो वो होता है दोस्तो हमारा सब कंट्रेरी होता है और यही कोशन हमने अभी किया था पीछे मैं आपको दिखा रहा हूँ अब देखिए दोस्तों यही कोशन में दिखा रहा हूँ यह सप्तमबर 2013 में आया था कि दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकते परन्तु दोनों एक साथ सही हो सकते हैं तो यही कोशन हमारा दोवारा फिर रिपीट हुआ था यहां पर यह कि वे दोनों गलत नहीं हो सकते सही हो सकते तो उसे हम क्या कहेंगे सब कंट्रेरी कहेंगे तो यह कोशन आप ध्यान में रखना हो सकता है अब की बार फिर आ जाए और दोस्तों एक चीज और हम आपको यहां पर बहुत ज्यादा इंपर्टेंट बता देता हूं कि आप जो ह चीज ही है तो जरूरी है हमारे लिए मंग्ले सिंदी दोनों में पता होना और मोश्ट जरूरी तो हमें English में पता होना जरूरी है और आगे देखते दोस्तों आगे हमारा कोश्चन नंबर त्वुंटी सिक्स यह अगस्त दोहोजर सोला में आया, यदि समान उदेस्त था वीदेग कि दो समान निर्पेक्स तरक्वा के इस प्रकारशम्बंध है कि अगर एक एप निर्धारित रहता है तो दूसरा भी एप निर्धारित होगा? उनका सम्बंध क्या कहलाता है? यह हमे हमने देखा था कि अगर एक अंडीटर्माइन रहता है यानिकि एक का result नहीं निकलता तो दूसरे का भी हम result नहीं निकाल सकते यानि कि contradictory के अंदर क्या होता है universal जो positive होता हो विपरीथ होता हमारे particular negative के अगर हमें ये पता नहीं चले कि universal positive है या नहीं है अगर universal positive के वारे में पता नहीं चले तो हम particular positive के particular negative के वारे में भी हम कुछ नहीं कह सकते यानि कि अगर हमें A ना पता हो तो हम O के वारे में भी पता नहीं कर सकते यही हमारा question है दोस्तों तो इसका जो answer है वो contradictories आएगा यह जो chart दोस्तों यही बात इसमें कही गई है कि एक अगर A निर्धारित रहता तो दूसरा भी A निर्धारित रहेगा तो उस समय हमारा उन दोनों में क्या संबन होगा तो वो दोनों क्या होगे दोस्तों वो होगे हमारे contradictories होगे तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल असानी से कॉशन कर सकते हैं अगला कॉशन देखते हैं दोस्तों अगला है हमारा दिसंबर 2018 के अंदर आया था निमल लिखत में से कौन सा एक मानने हो सकता है अब ये देखे इसने काई कि सभी जानवर जंगली है अब इसका nature क्या होई दोस्तों ये होगा हमारा universal positive याझनि कि सभी जानवर जंगली है और इससे related क्या होगा इससे related इससे नीचे होता है दोस्तों कि कोई भी गैर जानवर जंगली नहीं है ये एक पर साइड में छोड़ देते हैं एक जानवर जंगली नहीं होते ये भी हम देखते हैं कि कुछ जानवर जंगली नहीं होते ये तो दोस्तों ये वो आगी विपरित वाली बात आगी यानि कि ये पर्टिकुलर नेगटिव वाली बात आगी तो ये नहीं होगा आगे देखते हैं कोई भी जानवर जंगली नहीं होता ये आगी दोस्तो हमारी E बात आगी युनिवर्सल नेगिटिव की बात आगी और युनिवर्सल नेगिटिव ये भी दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते A और E दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते कुछ जानवर जंगली है अब ये इसकी बात सही है दोस्तो अब ये कहey रहा कि सभी जानवर जंगली है तो इस बेस पे हम क्या कह सकते है कि कुछ जानवर जंगली है तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल असनी से कोशन कर सकते है अब हम देखते दिसंबर दो अजार अठारा का कोश्चन अब देखिए इसमें इन्होंने कहा है कि कोई कुटा चुपाया नहीं है सबसे पहले हमें इसके नियचर को समझना जरूरी है दोस्तो अब यह कहरा कि कोई कुटा चुपाया नहीं है तो इसका मतलब क्या है युनिवर्सल नेगिटिव है तो सत्य क्या होगा, इसके opposite में में क्या होता है दोस्तों, मैंने बताया था, इसके opposite में होता हमारा particular positive यानि कि I होता है, चलि यह मैं आपको दिखा गात आँग, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, अब यह देखिए दोस्तों, contradictories के अंदर क्या होता है, कि ई अगर गलत है तो आई हमारा सही होगा यह आप नीचे पढ़ भी सकते एक सही है तो दूसरा गलत होगा और अगर एक गलत है तो दूसरा सही होगा अब दूसरा दो नमर पर पढ़िए अगर एक गलत है यानि ई गलत है तो दूसरा सही होगा यानि कि I इसमें सही होगा तो यहीं से हमें समझना है दोस्तों यहीं से हमारा question सही होगा देखे दोस्तों अभी हमने समझा कि अगर हमारा E गलत हो तो सही क्या होगा हमारा I सही होगा यानि कि particular positive particular positive के अंदर क्या होता है कुछ चीजें सही होती है तो इनमें देखते हैं दोस्तों जो हमारा particular positive है वो कौन सा point है अब सबसे पहले option number A देखते हैं कुछ कुटे चुपाया है तो दोस्तों हमें यह देखी हैं सबसे पहले यह बात मिल गए कि कुछ कुटे चुपाया है मतलब particular positive हमें मिल गया तो इसका जो answer होगा दोस्तो option number A होगा कुछ कुटे चुपाया है यानि कि कुछ कुटे ऐसे जिनके 4 टांगे होती है तो दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल लसानी से question कर सकते हैं और अगर आपको किसी भी तरह की कोई समस्या है कोई problem है तो आप हमसे comment box के जरीए पूछ सकते हैं और अगर कोई ज़्यादा बड़ी समस्या है तो आप हमें whatsapp के जरीए अपना सवाल जवाब भेश सकते हैं और अगर आप चाहे तो हमारा paid group join कर सकते हैं दोस्तो उसमें हम आपको systematic तरीके से study करवाते हैं 10 unit के study notes देते हैं और old paper अधिक जानकरी के लिए दोस्तो आप हमें whatsapp message कीजिए उस पे हम आपको पूरी जानकरी दे देंगे और दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसे वीडियो को super batch त्यार किया है इसके अंदर हम आपको पेपर फर्ट की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी करवाएंगे जो 25 मार्च से सुरू हो रहा है इसके अंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes से देंगे 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question paper देंगे live mock test देंगे इसके साथ दोस्तों फरी में हम आपको paper second भी देंगे 2012 से लेके 2019 तक जिससे आप paper first और paper second की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी कर सकते हैं तो अगर किसी वी दोस्त को हमारे इस 60 दिन का batch जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नमर पर contact कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे YouTube चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो जैसा कि आप वीडियो का थमनेल देख रहे हैं इसके अंदर हमने बताया कि दुनिया का सबसे असान कोशन यूजी सी नेट एक्जाम में आता है और मैं आपको विद लाइव प्रूफ के दिखाऊंगा दोस्तो बिल्कुल असान कोशन यूजी सी नेट के अंदर आता है इसका अंसर आप केवल और केवल दो सैकिंड के अंदर दे सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना जिससे आप अच्छे से एक्जाम कर शकें दोस्तो अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड़ कोश्ट भी जोइन कर शकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट से देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे के आज तक रिसर्च के कोशन आ चुके हैं इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मौक टेस्ट देते हैं अगर आपको हमारा पेड़ कोश्ट जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्टसप नमर पर कॉंटक्ट कीजिए दोस्तों logical reasoning के अंदर वैसे तो बहुत से question important है बहुत से topic important है तो इन सभी को हम step by step यानि की हर एक वीडियो में करेंगे समझने की कोशिश करेंगे लेकिन आज की इस वीडियो में हम analog argument यानि की सादर्श मुलक तर्प के बारे में बात करेंगे और इसको हम कितने असानी से कर शकते हैं ये हम आपको बताएंगे तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले question पे आते हैं ये question देखे दोस्तों हमारा December 2013 के question paper में आया था इसके अंदर क्या है कि ये question number 14 चोधा number question सनी और मंगल दोनों प्रिथवी की तरहे ही ग्रहे है वे सुरिये से प्रकास ग्रहन करते हैं और प्रिथवी की तरहे ही सुरिये के चारों तरफ ग्हूमते हैं तो दोस्तों ये definition इन्होंने यहाँ पे दी है तो इसे हमें पढ़के हमें बताना ही कि यह किस तरह का तरक है तो इसमें अगर दोस्तों देखोगे तो इस कांसर आएगा सादर्श्य मुलक तरक दोस्तों मैं आपको बता दो कि सादर्श्य मुलक का मतलब क्या होता है सादरश्य मुलक का मतलब होता है यानि कि उसके जैसा दिखने वाला ठीक है जिसके अंदर हम किसी चीज का compare करें किसी चीज के साथ तो वहाँ पे क्या होगा सादरश्य मुलक तरक होगा और इंगलिश में हम इसे क्या कहते है एनालोजिकल आर्ग्योमेंट कहते हैं और दोस्तों अभी हम आपको आगे कोशन दिखाऊंगा इसकी हम पहचान कैसे करेंगे इसके अंदर क्या होगा कि हम एक चीज का दूसरी चीज के साथ compare करेंगे और इसमें ऐसे आएगा जैसे की उसकी तरह इस तरह के हमें संटैन से देखने को मिलेंगे जिसे हम बिल्कुल असानी से पता कर शकते कि इसका अंसर साथ दर्शे मुलक है तो चलिए अब हम अगले कोशन पे आते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ये देखे दोस्तों जून 2014 का कोशन पेपर है इसके अंदर कोशन नमबर 13 इसके अंदर इन्हों ने दिया है जिस परकार किसी सेना को छोटी छोटी टुकडियों में बांटने से सेना की सकती सीन हो जाती उसी परकार तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसने काई कि जिस परकार सेना की चोटी चोटी टुकडियों को बाटने से सेर्णा की सकती शिन हो जाती है उसी परकाड यानि कि यहाँ पर एक चीज का दूसरी चीज के साथ compare कर रहे हैं तो यहाँ से हम बिल्कुल असानी से पता लगा सकते कि इसका अंसर क्या आएगा तो दोस्तो इसका अंसर हमारा आएगा साथर से मुलक तर्क यानि की एनलोजिकल आर्गिमेंट ठीक है दोस्तो तो चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं और दोस्तो यह जो कोशन है इसका अंसर हम बिल्कुल असानी से दो सेकेंड के अंदर दे सकते हैं बस हमें थोड़ा सा परखने की आवसकता है अब यह देखें दोस्तो दिसंबर 2014 का कोशन पेपर है और इसके अंदर दे कोशन नमबर 22 बहतर सिक्षया का लाब उठा कर किसी आदमी का अपने को इस्तरी से अधिक बुद्धीमान मानना इसी परकार है जैसे अब देखो दोस्तो यहाँ पे भी इसने क्या कहा है जैसे यानि कि इसमें कंपेर कर रहा है एक चीज का दूसरी चीज के साथ कंपेर कर रहा है तो यहाँ पे इस कांसर क्या आएगा दोस्तो सादर श्यमूलक तरक आएगा तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना असान है है अमारे लिए करना और अगर आप इसे English में पढ़ना चाहो तो English में भी मैं आपको दिखा देता हूँ English के अंदर यह है 22 तो यहां से आप बिल्कुल असानी से पढ़े कि सकांसर दे सकते हैं तो दोस्तो मेरे को ने लगता कि इससे असान कोई कोशन यूजी सी नेट के अंदर आ सकता है और ये बहुत ही असान है बस थोड़ा सा में ध्यान देने की आव सकता है और अब यह हम आपको और भी दिखा देता हूं कि ये कोशन कितनी बार रिपीट हुआ है ये देखे दोस् तो इस समें नूकत है को ऐसे प्रेक्शन का सामना करना पड़ा तो दोस्तो इसके अंदर अगर अगर अगला कोशन देखते हैं और अगर आप ये English में देखना चाहो तो English में मैं दिखा देता हूँ आपको ताकि ये देखे ये अपना 31 English में यहाँ पे आप अचानी से देख सकते हैं तो अगला कोशन हम देखते हैं कि किस तरह से रिपीट हुआ है ये देखे दोस्तो जुलाई 2016 का कोशन पेपर है ये और इसके अंदर 31 कोशन नमबर है ये वही है और इसके अंदर क्या है ये देखिए कि यह कलपना करना की इस अनंतरिक्स में पर्थवी ही एक बसी हुई दु गेगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते कि प्रिथवी जो है उसका कंपेर किया जा रहा है बाजरे के खेत में जो बाजरा उगाते हैं दाने उगाते हैं उससे इसका कंपेर किया जा रहा है यहाँ पर आप देख सकते कि जैसा की इन्हों ने यहाँ पर दिया हुआ ह यहां पर यह देखिए तो यहां पर बिलकुल आसानी इसका असर दे सकते हैं इसका अंसर होगा साद्र शे eltर्वेतले मुलक तर्क ठीक है तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना असान है कितना असान है और लग भग हर बार ये कोशन पूछा जा रहा है और अभी हमारा जो कोशन पेपर हुआ था जुलाई 2018 का उसमें भी आया था अब ये देखे जनवरी 2017 का कोशन पेपर है इसके अंदर भी इन्होंने ये देखी महिलाव तथा प्रूसों की प्रजनना तमक क्रि या विधी अलग-अलग हो सकती है और ये देखे आगे पड़ोगे तो इसमें देखे ये लिखा हुए उसी तरह जिस प्रकार किसी पक्षी के पंखो को अब देखी यहाँ पे जो महिला और पूस है उसका कंपेर किसके साथ किया जा रहा है पक्षियों के साथ कंपेर किया जा रहा है तो यहाँ पे इस कांसर की आएगा साथर शे मुलक तर्क आएगा तो दोस्तों आप देख सकते कि कितना आसान है कितना आसान है लेते हैं यह आ गया जैसे गिलास में बर्फ के पिंखल पिंखलते गोलों से आप यह इसे पूरा पढ़ोगे तो इसमें आपको आप देखोगे कि कंपेर किया जा रहा है जैसे गिलास में बर्फ ठीक है इसमें कंपेर किया जा रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जहा और एक चीज और देखना दोस्तों अगर कहीं ऐसा ना हो कि option के अंदर सादर्श्य मुलक दिया हो और वहाँ पे compare ना किया गया हो ठीक है हमें यह देखना जरूरी है कि वहाँ पे comparison है या नहीं है comparison होगा तभी उसका answer के आएगा सादर्श्य मुलक आएगा तो थोड़ा सा ये भी ध्यान देने के आऊ सकता है कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपको बता रहा हो कि सादर्श्य मुलक आएगा सादर्श्य मुलक आएगा और question कोई अलगी आजाए उसके अंदर option दिया हो सादर्श्य मु ठीक है तो चलिए अब हम अगला question देखते हैं ये देखिए दोस्तों जुलाई 2018 का अभी जो अपना question paper हुआ है उसमें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आप पूरा sentence पढ़ होगे तो ये देखिए आगे आ रहा है यहाँ पर मापको दिखा दूए ये देखिए जिस प comparison कर रहा है यहाँ पर आप यह पूरा का पूरा sentence पढ़ लेना क्योंकि अगर मैं पढ़ होगा इसे तो काफी लंबी ये वीडियो बन जाएगी आप इसी वीडियो को रोक के असानी से पढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते कि जहां पर comparison करते तो उसका आनसर क्याए argument तो दोस्तों आप देख सकते कि हमारे लिए कितना असान है कितना असान है बस थोड़ा सा ध्यान देने के आऊ सकता है और दोस्तों इस तरह से यह कोशन आप बिल्कुल असानी से दो सेकिंड के अंदर कर शकते आपने विद लाइव प्रूफ देखा दोस्तों अगर आपक कि आप हमारी आने वाले वीडियोज को असानी से देख सके हैं एंटी ए यूजिसने यहनी निमिजने डाउनलोड इट आउन गूगल प्ले स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटीब चैनल को और दबाएए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियोग अढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम लोजिकल रिजनिग के अंदर करने वाले है इंडेक्टिउ और दीडेक्टिव रिजनिग दोस्तो इसमें से बहुत से कॉशन आज तक आये हैं और आगे भी इनमी से आने की संभावना है ये जो topic के दोस्तों थोड़ा सा confuse करने वाला हो सकता है काफी दोस्तों को इसमें बहुत problem होती है लेकिन इस वीडियो में मैं आपको live proof के साथ ये question सभी करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि किस तरह से ये question हम बिल्कुल असानी से कर सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों सबसे पहले हम question देख लेते हैं कि inductive-directive reasoning में से किस तरह से question आते हैं ये देखे दोस्तों ये हमारा जून 2013 में question आया था इसके अंदर उन्होंने कहा है कि एक निगमनात्मक तरक मन्यन नहीं हो सकता इसमें बताना है कि हमारा जो detective argument है वो कौन सा valid नहीं होगा वो इसमें से हमें बताना है तो इसमें काफी तरकी problem आती है दोस्तों तो यही हम इस वीडियो में करेंगे और उसके बाद जैसे यह देखे दोस्तों दिसंबर 2015 में question आया था एक निगमनात्मक तरक एवैद होगा यहां पर इन्होंने invalid पूछ लिया और यहां पर इन्होंने invalid पूछ लिया था valid कौन सा उगर यहां पर इन्होंने invalid पूछ लिया और ये दोनों के दोनों कोशन आप देख सकते हैं कि लग भग सेम है इसमें भी ये कहा है कि अधारवा के सही और निसकर्स सही है इसी तरह की बाते इसमें कही गई है तो ये छोटी छोटी बाते जो हमें ध्यान देना जुरूरी है और यहीं से हमारा कोशन सोल आउट होता है अब देखें ये जैसे इन्होंने जुलाई 2016 में दिया है इन्होंने वही दुबारा फिर बात कही है कि निगम नातमत तरकी यानि कि डिड़क्टिव आर्गिमेंट है इनमें से कौन सा सही होगा और ये जो कोशन है दोस्तों बाद में भी आया है 2017 में भी आया है और 19 में भी कोशन दिखाऊंगा विद हिंदी और इंगलिस दोनों लेंग्वेज में मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन इससे पहले हमें डिड़क्टिव और इंड़क्टिव रिजिनिंग को समझना बहुत ज्यादा जुरूरी है तो चलिए हम समझते सबसे पहले की टाइप ऑफ आते हैं और भी काफी तरह के आर्ग्योमेंट है वो हम आगे की वीडियो में करेंगे तो सबसे पहले हमें यह देख लेते कि एक आर्ग्योमेंट है आर्ग्योमेंट क्या होता है तो यहां पे दोस्तों आप यह पढ़ सकते कि आर्ग्योमेंट क्या होता आर्ग्योमेंट का यहां पर पढ़ सकते हैं असानी से पढ़ लेना और अब बात आते हैं जैसे कि सबसे पहले आता है दोस्तो हमारा डिटक्टिव रीजनिंग आता है इसमें से काफी कोशन आया बहुत कोशन आया है तो इसे समझना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है देखे इसके इंदर क्या होता है दोस्तों इसमें क्या होता है कि समन्ने सत्य से तरक दवारा अग्यात सत्य को प्रमानित किया जाता है यानि कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तों एक चीज हमें पता होते है पहले कोई चीज पता होते है और उसके दवारा कोई ऐसी चीज का पता लगाया जाता है जो हमें ना पता हो, अन्नोन हो यानि कि अन्नोन चीज का पता लगाया जाता है। प्राए ग्यात सत्यों के अधार पर जो चीज हमें पता है ग्यात सत्यों के अधार पर अग्यात सत्य का निगमन होता है reasoning from non to unknown ये बात आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है दोस्तों non to unknown जो होता वो detective reasoning के अंदर होता है और वी कई चीजे इसके अंदर वो हमें पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अब देखे यहाँ पे हम एक एक्जामपल ले लेते हैं देखे सभी मनुश्य नस्वर है मोहन मनुश्य है और ये इन्होंने दो तरक दे दी अब तीसरा है कि अते मोहन नस्वर है ये क्या है कि ये इन्होंने निस्कर्श दिया ये इन्होंने तरक दिया सभी मनुश्य नस्वर है मोहन मनुश्य है अते मोहन एक नस्वर है ये देखे ये चीज हमें पता थी और ये चीज हमने नई खोजी है आता है यानि कि लाश्ट में जो मोहन है वो नस्वर है इस तरीके से हम इसमें जो आर्गिमेंट वो करते हैं और जो इसके अंदर काफी इंपोर्टेंट चीज जो ध्यान देने वाली है वो मैं बताऊं और इससे पहले हमें एक उधान देख लेना चाहिए यह देखे दोस्तो और इन ही अधार वाक्यों के अधार पे हमें इन में से निसकर्स निकालना पड़ता भी इन में से कौन सा सही है तो आपने यहां पे देख लिया कि अधार वाक्य कौन से होता है अब देखे अब इसमें जो हमारे डिटेक्टिव रीजिनिंग है इसमें हमें दो से तीन बात दियान रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है सबसे पहली बात निसकर्स अधार में नहित किसी विवस्तों से अधिक का दावा नहीं करता अब इसे समझने की कोशिस कीजिए दोस्तों ये कह रहा कि निसकर्स निसकर्स यानि कि जो हमारा रिजल्ट यहां पे निकलेगा इसमें से हमें एक चूज करना है एक सेलेक्ट करना है इसमें से जो भी रिजल्ट निकलेगा वो इसमें से ही निकलेगा इसमें से फाल्तों कोई भी रिजल्ट यहां पे नहीं निकलेगा यानि कि जो भी हमारा निसकर्स है दोस्तों वो क्या है कि वो आधार में निहित किसी विवस तो इसे अधिक का दावा नहीं कर सकता समझ में आई बात चलिए मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ कि निसकर्ष यानि कि result के अंदर हमें जो भी प्राप्त होगा वो इसी की अधार पे होगा इसे सेफ हाल तो हम result के अंदर कुछ नहीं दे सकते हैं सबसे पहली बात अब दूसरी देखते हैं निसकर्ष अंतिम रूप से अधार अधारो दवारा पुष्ट होता है ये बात भी इसी से जुड़ी हुई है कि जो हमारा निसकर्ष होता है दोस्तों वो इसी पे depend करता है यहां पे क्या दिया हुआ है तभी हम यहां पे result निकाल सकते हैं अगर यहां पे हमें कुछ अच्छे तरीके से नहीं पता है कि अधार वाक्य में क्या दिया है अधार वाक्य अगर incomplete है तो हम निसकर्ष नहीं निकाल सकते और इसके बाद में यह भी है कि निस्कर्स अंतार अधारी काओ से निकलता याने कि फाइनल जो रिजल्ट वो केवल और केवल हमारा जो अधार वाके है यहाँ पे यह जुद्धी हैं इन्हीं से हमारा निकलता है तो ये तीन जो बते दोस्तों हमें याद रखना बहुत ज्यादा जुरूरी है दोस्तों यहाँ पे हमने देख लिया कि अधार वाक्य क्या होते है और निस्कर्ष क्या होते है अब डिटेक्टिव रिजिनिंग के अंदर दोस्तों पांच और मुख्य वाते हमें याद रखना बहुत ज्यादा जुरूरी है अगर आप चाहे तो इनको देख सकते हैं अगर आपको नेट कॉलिफाई नहीं करना तो आप ये वीडियो स्किप करके जा सकते हैं चलिए ये बाते देखते हैं देखिए सबसे पहली बात इसके अंदर डिटेक्टिव रिजिनिंग के अंदर ये आती है एक सही अधारवाके एक गलत अधारवाके और एक गलत निसकर्ष वाला तर्क वैद हो सकता है अब देखिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं अधारवाके देखिए अधारवाके सबसे पहले हम देखिलेते अधार वाक्य होते दोस्तों हमारे पास दो होते ए और बी हमारे पास होता है और एक उसमें से निसकर्ष निकलता यानि कि दो अधार वाक्य और एक निसकर्ष टोटल तीन चीजे हमारे पास होती है अब देखी इसके अंदर एक सही अधार वाक्य और एक गलत अधार वाक्य हो तो उसका जो निस्कर्स निकले वो गलत हो सकता है तो ये क्या होगी हमारी valid चीज होगी याने कि वैध तर्क हमारा होगा ठीक है ये बात आपको समझ में आई याने कि दुबारा फिर समझा देता हूं कि A हमारी चीज सही हो भी हमारी गलत हो तो जो हमारा निसकर्ष है दोस्तों वो गलत निकल सकता है तो ये जो होगा हमारा सही होगा, ठीक है अब देखतें दूसरी दो नंबर पे बात, अब देखिए अगर हमारा एक सही अधार वाक्य हो और दूसरा गलत हो ये बात हमने देखी, यही इसमें देखी, कि एक सही और एक गलत हो, तो हमारा क्या होगा निसकर्ष गलत होगा, लेकिन अगर एक सही और एक गलत हो, तो निसकर्ष जो है हमारा सही भी हो सकता है, ये चीज़ आप देखिए दोस्तों ध्यान देने वाली है, कि अगर एक अधा सही है दूसरा गलत है तो निसकर्ष है वो गलत भी हो सकता है और निसकर्ष है वो सही भी हो सकता है दोनों चीजी है तो ये भी क्या होगा हमारा वैलिड होगा चलिए मैं इसमें इसमें आपको समझा देता हूँ देखी अगर हमारा ए सही है और बी जो है गलत है तो जो हमारा निसकर्ष है वो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है आई बात समझ में तो अगर सही होगा तो भी हमारा वैलिड है और अगर गलत होगा निसकर्ष तो भी हमारा अर्ग्वेंट वो सही है उसे हम वैद कहेंगे ठीक है ये दो बात आपको समझ में आई अब तीसरी बात दे निखल रहे निकल रहे वह भी हमारा लिख दिया जो निखकर्ष मेरा टो वह भी वेलिड होगा अगर हमारे तीनों की तीनों चीजे गलत हो A B गलत हो, B B गलत हो निसकर्ष भी हमारा गलत निकले तो हमारा क्या होगा आरिवेंट वो भी वैलिड होगा ठीक है, अब अगली चीज़ देखते है जो सबसे लाश्ट में आती है इंपोर्टेंट है काफी अब देखें, नमबर पांच पे क्या आता है कि अधार वाक्य A हमारा सही है B B हमारा सही है और लेकिन निसकर्ष है, वो गलत निकल जाए तो ये क्या होगा अवैद, यानि कि इन्वैलिड आर्ग्यूमेंट इसे कहेंगे देखें, इसे मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या है, नमबर पांच का मतलब क्या है यानि कि अधार वाक्य है हमारे पास कोई दो तरक दिये गए तरक A भी सही है और B भी सही है लेकिन जो निसकर्ष निकले वो हमारा गलत निकले तो ये जो आर्ग्यूमेंट होगा दोस्तों ये हमारा गलत होगा तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है और इनहीं के बेस पे हमारे कोशन बने है, चलिए मैं आपको कोशन करके दिखाता हूँ, उन से आप बिल्कुल सही असानी से समझ जाएंगे कि किस तरह से हमें कोशन करने है अब देखिए सबसे पहला हमारा कोशन है जून 2013 के अंदर आये था इन्होंने कहा है कि निगम नात्मक तरक मान्य नहीं हो सकता अब यहां पर सबसे पहले देखिए मान्य नहीं हो सकता हमें क्या बताना है इन्वैलिड बताना है दोस्तों इन्वैलिड बताना है तो invalid देखते हैं इसमें से कौन सा होगा यदि इसके अधार वाक्य सही है और निसकर्स सही है अब देखे अभी हमने बात की कि अधार वाक्य A और B दोनों सही है और निसकर्स भी सही है तो यह क्या होगा हमारा valid होगा यह बिल्कुल सही बात होगी अगला देखते है B, यदि इसका इसके अधार वाक्य सही और निसकर्श गलत है, अब ये देखे दोस्तों ये वात आगी, यानि कि इसके अगर जो अधार वाक्य A भी सही है, B भी सही है, लेकिन निसकर्श अगर गलत निकल जाता है, तो इसे हम क्या कहेंगे, ये invalid argument होगा, ठ question कर सकते हैं, और आगे देखते हैं, आगे हमारा question number 32 है, इसमें ये December 2015 में आया था, एक निगमनात्मक तरक अवैद होता है, यानि कि इसमें भी इन्होंने invalid की बात पूछिए कि कौन सा invalid deductive reasoning होगा, अब देखे, इसमें कहाई कि इसके अधार वाक्य और निसकर्श सभी ए सक अब ये देखे, इसने कहाई कि सभी ए सकते हैं, अधार वाक्य और निसकर्श, अधार वाक्य ए वी गलत है, बी वी गलत है और निसकर्श भी गलत निकले, तो ये चीज तो हमारी बिल्कुल सही है, इसे तो हम वैद कहेंगे, यानि कि सारी चीज गलत है, तो गलत का तो गल ही result निकलेगा ये बात सही है लेकिन यहाँ पर हमें क्या बताना है यानि कि invalid चीज हमें यहाँ पर बतानी है अब आगे है इसके अधार वाक्य सत्ते प्रंतु निसकर्श ए सत्ते अब ये देखे दोस्तो इसने काए कि अधार वाक्य सत्ते हो यानि कि मैं समझा रहा हूँ आपको कि अधार वाक्य ए भी सही है बी भी सही है लेकिन जो निसकर्श वो गलत निकल जाए तो ये क्या होगा दोस्तो ये इसे हम वैलिड आर्गुमेंट नहीं कहेंगे ये हमारा क्या होगा इन्वैलिड होगा यानि कि ये जो आर्गुमेंट है हमारा गलत हो जाएगा तो इसे हम क्या कहेंगे एवएद तरक कहेंगे इन्वैलिड आर्गुमेंट कहेंगे तो इस तरह से दोस्तो आप बिलकुल असानी से इसको करश रखते हैं और यही बात हमने इसके अंदर की थी यह देखिए यह जो कोशन है हमारा और यह जो कोशन है दोनों के दोनों कोशन बिल्कुल सेम है बस यहाँ पे इन्हों ने क्या कह दिया यहाँ पे इन्हों ने कह दिया कि निगे मनातमक तरक अवैद होता है और यहां पे मानने नहीं हो सकता बात एक ही है दोस्तों समझने की जरूरत है बस घुमा रखा है और आगे दोस्तों आगे हमारा जुलाई 2016 के अंदर कोश्चन आया है उस कूट का चैन कीजिए जो अधार वाक्यों वाले दिंग मनातमक तरक के परशंग में सही नहीं है यहां पे क्या बताना है कि सही नहीं है वो हमें बताना है दोस्तों क्या सही नहीं है अब अब ये देखे दोस्तों ये भी क्या कर रहे हैं UGC वाले ये देखे दोस्तों इसमें भी ये एक option number two देखे दोस्तों इसके दो सही अधार वाकिय और एक गलत निसकर्श वाला तरक वैद हो सकता है अब इसमें देखे दोस्तों इसमें देखते हैं हम एक सही अधार वाक अगर गलत है तो जो हमारा निसकर्ष है वो दोस्तों सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है दोनों कंडिशन के अंदर हमारा जो आर्गिमेंट है वो राइट होगा वैलिड होगा यह चीज हमने पढ़ी थी मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आप भूलो मत यह देखे यह हमारी A है यह और यह जो B है यह हमने चीज़ देखी थी ठीक है यह आप पढ़ लेना दोबारा और अब देखते हैं जैसे अगला जो ओप्षन है इसके अंदर और अप सब्से पहले एक चीज़ देखना की हमने क्या पता करना है ऑ गलत पता करना है सही नहीं है 2016 का इसमें एक सही आंसर इसका क्या हैगा वो सभी के सभी दोस्त हमें कमेंट वोक्स के अंदर जवाब देना और इसका जो जवाब है ना दोस्तों जवाब इसी की अंदर है इसके अंदर मैंने आपको बताया हुआ है ये जो है ना इनके अंदर मैंने आपको बताया हुआ है और आपको यह बताना है देखिए इसके अंदर हाँ ओपसन नमबर A होगा एक होगा दो होगा तीन होगा च्यार होगा यह आपको बताना है तो इस तरह से दोस्तों आप बिलकुल असानी से कर शक्ते हैं और इवनिंग की जो वीडियो होगी दोस्तों इसमें हम आपको आगमनात्मक तरक आता है इसके अंदर क्या होता है दोस्तों किसी वस्तू या परकिरिया में जो वस्तू या प्रिणाम मिलते हैं उसका निरिक्षिन किया जाता है और इस तरह अनेक समान वस्तू और परकिरियाओं में से विजह स्तत्वों के अधार पर समानने सिधान्त बना हैं और उनको टेस्ट करते हैं और टेस्ट करने के बाद में कोई हम सिधान्त बनाते हैं इसमें हम आपको एक छोटा सा एक्जामपल देता हूं जैसे कि हम मान किसे लिए एक अलमीरा के अंदर गए तो उसके अंदर जैसे हमने पहली बुक निकाली वह मैथ की निकली दूसरी बुक निकाली वह मैथ की निकली तीसरी बुक निकाली वह मैथ की निकली हमने दस बुक निकाली दस की दस जो बुक है वह हमारी मैथ की निकली तो उससे हमारा क्या मतलब निकला वही इस अलमीरा के अंदर जितनी भी बुक्स पढ़ी है वह हमारी क्या है मैथ की बुक पढ यह क्योंकि हमने 10 बुक निकाली और 10 की 10 जो बुक है हमारी math की बुक निकली यानि कि चोटी-चोटी चीजों से जो हमें प्रकीरिया से जो हमें निसकर्श निकलता है जो राय हमारी बनती है उसे हम inductive reasoning कहते हैं देकि इंडेक्टिव और deductive reasoning में जो अंतर है वो आप यहां से बिलकुल असानी से पढ़ सकते हैं इसका screenshot ले सकते हैं और इसमें जो जो और इसमें जो दो मुखे रुप से बात दियान रखने वाली है वो यह है निकलनात्मक पदती में समन्ने सिधान्तों ते डिडेक्टिव रिजनिंग में जो मुखे बात दियान रखने वाली है वो जाया जाता है समन्ने से विशेश की और जाया जाता है लेकिन आगम नातमक में दोस्तों क्या होता है विशेश गुणों के अधार पर समन्ने सिधानतों का निर्मान किया जाता है तो ये जो मेजर चीज है दोस्तों ये हमें ध्यान रखने वाली है और भी इसमें कई बाते वह आप पढ़ सकते बिलकुल असान है और दोस्तों इवनिंग के जो वीडियो होगी हमारी वह आप बिलकुल देखना उसके अंदर आप सभी कोशन करवाएंगे इंगलिस हिंदी में कोशन करवाएंगे और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके हैं थैंकियो दोस्तों यानिनिमीजनेट दौणोड नगूगल प्ले स्टार दोस्तों आज हम लॉजिकल रिजिनिंग में वेन डायगराम करने वाले हैं वेन डायगराम से रिलेटेटेड तीन से चार कोस्चन ήταν ये टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इसमें से बहुत से कोशन आते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों सबसे पहले हम ये देखते हैं कि वेन डाइगराम होता क्या है वेन डाइगराम किसे कहते हैं देखिए वेन डाइगराम कि मैं बात करूँ तो इसमें से कई तरह के कोशन आते हैं मैं आपको थोड़ा एक्जामपल दिखा देता हूँ ये देखिए दोस्तों एक इस तरह का कोशन आता है इसके अंदर हमें 3 से 4 सरकल दिये हुए होते हैं वेन डाइगराम से तरह करते हैं ये दोनों कोशन हमें करने जरूरी है अबी कधन का वो भी हम वेन डाइगराम से सॉव करते हैं तो वो भी हम करेंगे, यह सभी question हम करेंगे दोस्तों इसमें मुख्य तक क्या होता है दोस्तों इसके अंदर वेन डायगराम के माध्यम से दी गई वस्तुव के समों को वरगी कृत करना है यानि कि इसके इनर हमें काफी तरह की चीज़े दियों यो तेरुन को हम समों में अलग-अलग डिवाइड करते हैं और इसके अंदर जैसे अक्षरों के माध्यम से संख्याओं के माध्यम से भी हम अपनी चीजों को डिवाइड करने की कोशिस करते हैं जैसे जैसे यह जो चैप्टर हैं हम करेंगे दोस्तों आपको पूरा समझ में आ जाएगा तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों इसकी जो definition विगरा है इस से related जो भी बाते हैं वो हम पढ़ने की कोशिस करते हैं क्योंकि इसमें से काफी question आज तक आये हैं तो इसमें जो अच्छी बाते हैं और जो negative बाते हैं वो दोनों चीजी हम देखने की कोशिस करे होगे सबसे पहले हम बात करते हैं कि विए डाइगराम विए आरेक ऐमारी समझ को बढ़ाता है यहां पर इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं दोनों हमने दिये हुए है व्न डाइगरें करने करेंग्रेंग और उसके बाद वे नर्यारेक संकेत पधती का सपश्च तरीका है यह क्या है कि इससे हमें संकेत मिल जाता कि कौन सी चीज क्या है एक हमें एक indication यह दे देता है उसके बाद जैसे वेन डाइगराम अधी कथनों और स्रेणियों को परदर्शित करता है जो वेन डाइगराम वो क्या करता है दोस्तों वेन डाइगराम रिप्रेजेंट प्रेपोजिशन एज वेल एज क्लासिज तो इसके अंदर जो कथन अभी कथन होते हैं उनको वो अच्छे तरीके से डिफाइन कर देता है और कथन अभी कथन से रिलेटेड भी हम कोशन करेंगे तो आप थोड़ा वेट कीजिए और एक चीज़ दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दू कि यह जो है ना यह अपने जितने भी मैं यह करवा रहा हूं पॉइंट यह बहुत ज्यादा most important पॉइंट है इन में से कोश्चन आये कम से कम अगे ना यहाँ है और यह जो कोशन है यह जो कोशन है अवह यह बहुत ज्यादा रिपिट होते होँज़ से एक सब्सक्राइब करना अब हो सकते हैं अच्छे तरीके से सोच सकते हैं समझ सकते हैं निपाधिक न्याएवाक्य के सब्सक्राइब करने करने के लिए और इसके बाद में जैसे एक दो वह देख लेते हैं इसमें निर्यापूधिक न्यायवाक्य के प्रिक्शन के लिए तीन अधी व्यापत विद्वनाई जाते हैं इसके वह सकते हैं इसके लिए जाते हैं इसके लिए तो वीडियो रोख के इसका स्क्रींश लेके नोटस भी बना सकते हैं इसमें डेफिनिटी कर रहा हूं दोस्तों आएगा ही आएगा गांगा प्रसेंट कोशन आया क्यूंकि इसमें से पीछे बहुत से कोशन आ चुके हैं तो यह पूरे सभी के सभी पॉइंट आप अच्छे से कर लेना और अब एक और जो पॉइंट आता है कि वेंट डाइग्रम में कौन सी बात सही नहीं है यह हमें देखना है सबसे पहली जो मोच इ करने के लिए हमें दो वृषित की अश्क्ता होती है लेकिन दोस्तों जहां पर व्हांप हम तीन करें त्रीम करते हैं तो क़्छा की खाई है जए नहीं कि आ अब बात आते हैं इस तरह से करेंगे यह थोड़ा समझ लेते हैं अब देखेंगे लिए अब बात आते हैं अब यह माल लेते हैं और यह माल ले हमने जड़ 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 एक अंदर पूरी तरह से समाइट नहीं है अब इसके अदर पूरी तरह समाहित नहीं हैं अब इसके अंदर बिलकूल जड़ जड़ सरकल है वह हमारे बिलकुल अलग दिये हुए हैं तो इनका मतलब यह कि इन दोनों के अंदर कोई भी बैस नहीं हैं अब चली दोस्तों इसके बे एसे स्टुटेंटेंटेंगे और आगे देखते हैं हम इसमें गणित पढ़ने वाले एफ है जो उनली के वलों पढ़ने वाले चातर कौन से हैं चातर है और यहां से आपको यह जो ग्राफ है और यह बाते समझ में आयोगी क्यूंकि इन्हीं के बेस पर हमारे आगे कोशन और जो वकील भी में क्योंता है तो ऐसे ऊंदर आप बताइए इसके थी नेंदर हमारी संक्या थीन है नियुक वकिल भी तिस तरीक से विल्कुल असानी से कुछाने आह और अगर ये पूछा जाए कि ऐसी कौन सी संख्या है जो पर दरशित करती है तो वो अंसर बताइए दोस अगला question देखते हैं नीचे दिये गए चितर को ध्यान पूर्वक देखे और उस चेतर को पहचानी है जो ऐसे युवाव को दर्शाता है जिनके पास रोजगार तो है पर सिक्सित नहीं है अब देखे इसमें क्या का है ऐसे युवाव को दर्शाता है जिनके पास रोजगार तो है लेकिन सिक्सित नहीं है पहले हम इस पूरे ग्राफ को देखते हैं देखे ये है यूथ यानि कि यूवा है हमारे पास ये पढ़े लिखे है और ये है रोजगार है जिनके पास अब देखे यूथ कौन कौन से यूथ में कौन कौन से आते हैं एक आता है दो आता है पांच आता है चार आता है उसके बाद में हमारे पास जैसे पढ़े लिखे कौन कौन से आता है तीन आता है छे आता है पांच आता है दो आता है उसके बाद में रोजगार क इनके पास है, साथ आता है, छे आता है, पांच आता है, और चार आता है, इनके पास रोजगार है, अब हमें ये देखना है, ऐसे यूआ, सबसे पहले हमें यूआ देखने हैं, तो ये जो सरकल है, इसमें देखना है, यूआ जिनके पास रोजगार तो है, यानि कि जो इसमें क्या आएगा देखिए इसका आंसर हमारा आएगा चार आएगा अब देखिए मैंने कहा था कि इसमें और इसमें जो कॉमन है वो चीज हमें देखनी है जो यूआ है और रोजगार है जिसके पास में लेकिन नहीं है यानि कि पढ़ ही लिखे नहीं है तो जो नंबर चार जो है बीज ओप्शन है वो हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा एन्टी ए यूजी सिनेट यानि निमिजी नेट डाउनलोड इट उन गूगल प्ले स्टार हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमि है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल निमिजी नेट पर दोस्तो आपने यूजी सिनेट पेपर फर्स्ट में इस तरह के काफी कोशन देखे हुए होंगे जिसमें ऐसे होता कि सभी कुति सतंधार ये कोई बिली कुता नहीं है इनके बेस पे हमें एक निसकर्श निकालना होता है तो ये जो कोशन होते हैं दोस्तों ये काफी कन्फ्यूजिंग कोशन होते हैं और हमें काफी परेशान करते हैं और ये कोशन दोस्तों हर बार कोशन पेपर में आते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिलकुल असानी से क्योलर क्योल 10 second तरह से आप कर सकते हैं और अच्छे मार्स लेकर आ श से लेके 2019 और under Woods लेकर देया विद को अच्छे वाइज कोशन जेसे communication के लग करके इस तरी के से सभी 10 unit के जो question है आपको अलग-लग किये हुए मिलेंगे इसके साथ साथ दोस्तो हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नमर पर contact कीजिए दोस्तो ये question करने से पहले हमें when diagram के बारे में पता होना चाहिए और एक चीज़ और बता दू कि ये जो question है दोस्तो आप काफी तरह से कर सकते हैं और भी कई तरीके हैं उनसे भी कर सकते हैं लेकिन हम आपको when diagram से किस तरह से question करना वो बताएंगे तो when diagram के बारे में हमने पहले वी वीडियो बनाई उसमें भी काफी कुछ बताएं वें diagram के बारे में और और वी काफी कुछ बताने वाले हैं देखिए जो when diagram होता है वो मुख्य रुप से तीन circle होते हैं उसके अंदर लेकिन हम समझने के लिए दो circle का भी use करेंगे देखिए जो when diagram होता है वो काफी तरह का हो सकता है सबसे पहले देखते हैं इसका type 1 यानि कि दो जब हमें circle दीवे होते हैं तो उसमें किस तरह का संबंध हो सकता है यह देखिए पूर्णत संबंध पूर्णत संबंध यानि कि completely relative यह देखिए जो मामा है वो पुरुस है तो इसके अं कि मामा हो वो सारे के सारे पुरुस होते हैं तो मामा किया कि completely related है पुरुस से लेकिन जो पुरुस है वो completely related नहीं है मामा से यानि कि सारे के सारे पुरुस मामा नहीं हो सकते लेकिन जितने वी मामा है वो हमारे पुरुस होंगे तो type 1 यह हो गया type 2 आता है दोस्तों इसके अं अच्छी करूप से सम्वंद यानि कि कुछ हद तक रिलेटिव अब दिए इसके मिनने दो सरकल दिये एक पुरुष का दिया और एक वakील का दिया है तो यहां से आप देख सकते कि कुछ जो पुरुष क्या है वकील है और इसमें हम कह सकते कि जो कुछ पुरूस होते वो वकील होते लेकिन सभी के सभी पुरूस वकील नहीं होते और सभी के सभी वकील जो होते वो पुरूस नहीं होते क्योंकि वकील है वो लेडीज भी हो सकती है और तीसरा इसके अंदर याता है दोस्तों कि बिलकुल भी एक दूसरे से रिलेटिव न ना हो उनके अंदर कोई वी रिलेशन ना हो जैसे यहां पर डॉक्टर और वकील अब देखिए यहां पर कुछ लोग दिये इन्होंने वह डॉक्टर है और वकील है दोनों के दोनों अलग है और काफी बार ऐसा भी होता है कि डॉक्टर और वकील दोनों भी हो सकते एक आदमी अब बात करते हैं दोस्तों हमारे पास अगर तीन सरकल हो तो उसमें किस तरह का संबंद हो सकता है और दोस्तों एक बात मैं बता दू कि ये वीडियो आप पूरा देखना ध्यान से देखना अगर आपको ये concept अच्छे से clear करना है तो और इसमें मैं आपको live question भी करके दूसरा तीसरे से संबंधित हो अब तीन के अंदर हो सकता एक दूसरे से related और दूसरा तीसरे से यहाँ पर देख सकते कि सबसे पहले second है उसके बाद minute और फिर घंटा है अब हम देख सकते कि जो घंटा होता है दोस्तों घंटे के अंदर minute के अंदर second होती है जो second होती है जि ऐसे नहीं कह सकते कि minute second के अंदर include होता है नहीं ये बात हम नहीं कह सकते जैसे कि अगर हम ये कह दे कि पांच second हो गया पांच second में कितनी minute होती है तो हम ये नहीं कह सकते कि कितनी minute होगी हाँ वैसे scientific रूप से निकाले mathematical रूप से निकाले तो वो निकले वो चीज अलग है निकल नॉर्मल भासा में हम नहीं कह सकते कि second के अंदर minute आती है तो इस तरह से ये तीनों की तीनों चीजे एक दूसरे से related है लेकिन एक दूसरे में पूरी तरह से समाहित नहीं है ये चीज आपको देखना जरूरी है आगे देखते हैं दोस्तों तीन पर किस तरह के बन सकते हैं ये तो हमने देख लिया अब second किस तरह का हो सकता है second में ये हो सकता है कि जो दो चीजे होते हैं वो एक चीज के अंदर include हो सकती है जब दो समुच्चे एक समुच्चे से पूर्णत संबंधित हो यानि कि दो चीजे हमारी एक चीज के अंदर पूरी रूप से including हो लेकिन वो जो दोनों के दोनों चीजे वो अलग हो इस तरह से देखा जाए major जो खुर्शिया दोनों के दोनों अलग चीज है लेकिन ये दोनों के दोनों चीजे क्या है दोस्तों है हमारी furniture के अंदर include होते है फर्णीचर के अंदर आती है ठीक है तो इस तरह से हम इनको पहे सकते है और आगे दोस्तों आगे हमारा तीसरा तीन नमबर पे इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर ये है कि दो समुच्चे एक समुच्चे से पूर्णत संबंधित हो यानि कि दो चीजे एक चीजे के अंदर पूरी रूप से इंकलूड हो सकते हैं और जो दो चीजे वो एक दोनों क्या है ओरते हम कहे सकते हैं और एक जो देखी एक चीज़ हो रहे है कि बेहन जो है वो मा भी हो सकती है और जो मा है वो बेहन भी हो सकती है जैसे हमारे घर में होता है जैसे हमारी बुआ है तो वो क्या है वो मा भी है और वो बेहन भी है इस तरह से ये दोनों के दोनों एक दूसरे से related है और ये दोनों के दोनों पूर्ण रूप से क्या है इस्तरी है completely इस्तरी है इनको हम ये कहेंगे इस तरह से इसको समझ सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास fourth number पे मैं दिखा रहा हूँ आपको ये देखिए एक मिनट हाँ four number पे अब समझ्य दूसरे समझ्य से पूर्णत संबंधित हो तो तीसरा समझ्य दोनों समझ्यों से आंसिक रूप से संबंधित हो अब इसमें देखिए एक चीज हो सकते हैं वो दूसरी चीज के अंदर पूरी तरह से include हो लेकिन तीसरी जो चीजें उससे कुछ-कुछ related हो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे खिलाडी दिया है किर्केट खिलाडी दिया है विवाहित दिया है अब देखिए जो किर्केट खिलाडी है यह क्या होते दोस्तों किर्केट खिलाडी चाहे किसी भी country का हो किर्केट खिलाडी वो खिलाडी ही होगा सारे के सारे किर्केट खिलाडी अंदर आते हैं यह बात हमने देख ली और यहां पर विवाहित जिनकी साधी हो चुकी है तो वो खिलाडी हो सकते हैं और वो किरकेट के खिलाडी भी हो सकते हैं यानि कि वो खिलाडी भी हो सकते हैं और खिलाडी में वो साइद किरकेट के खिलाडी हो सकते हैं तो यह कुछ कह सकते कि यह related है लेकिन पूरी तरह से हम नहीं कह सकते कि विवाहित जो व्यक्ति है या औरत है वो खिलाडी या किर्केट की खिलाडी होगी ठीक है अगला देखते है टाइप 5 इसके अंदर क्या होता है कि तीन जो समुच्ची है तीन जो सरकल है हमारे तीन जो चीज़े है व दिया इंजीनियर दिया अब देखिए यहां पे हमने डॉक्टर दिया है डॉक्टर यानि कि कुछ डॉक्टर क्या है वो पुरुस है और उन्हीं पुरुसों में से कुछ पुरुस क्या है इंजीनियर है ठीक है यहां से आई बात समझ में यानि कि जो डॉक्टर है पास six नमर पे तीनों के तीनों समुचे एक दूसरे से आंसिक रूप से संबंधित हो अब इसमें और इसमें क्या फराग है दोस्तों इसके अंदर यह है कि जैसे हम तीनों चीज मान के चलते हैं कि जो यह यहां पे तीन चीज दिये है यह हो सकता है इंजीनियर और डॉक्टर के अंदर संबंध ना हो कुछ इंजीनियर डॉक्टर ना हो यानि कि कोई भी इंजीनियर डॉक्टर ना हो यह बात हो सकती है लेकिन यहां पे इन्हों ने क्या कहा है कि तीनों के तीनों एक दूसरे से related होंगे ही होंगे यहाँ पे संभावना है और यहाँ पे होंगे ही होंगे तो यह देखे जैसे पुरुस, वकील और लेखक अब देखे पुरुस दे दिया, पुरुस, लेखक इन्होंने कहा है कि कुछ पुरुस क्या होते हैं वो लेखक होते हैं और यही लेखक इन ही लेखकों में से कुछ वकील होते हैं तो अब देखें वकील क्या होंगे पुरुस भी तो होंगे और पुरुस क्या होंगे वो वकील भी होंगे तो यह तीनों की तीनों चीजे एक दूसरे से रिलेटिड होगी ही होगी ठीक है तो इस चीजे कराने लग गया तो यह वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी और वैसे बिलकुल असान है दोस्तों बिलकुल असान है कोई ऐसी दिक्कत वाली भात नहीं है इसके अंदर आप यह देख लेना हाँ एक यह जैसे उधान 11 देख लेते हैं इसके अंदर यह कि कई चीजे ऐ बिलकुल अलग हो चलिए दोस्तों अब हम अपना कोशन करके देखते हैं कि किस तरह से कोशन होगा यह देखे दोस्तों यह दिसंबर 2013 में कोशन आया था और सबसे पहले हम इसका वेन डाइकरम बनाने की कोशिश करेंगे देखिए इसमें यह कहा है कि अधार वाक्य में क्य अब इसके बाद जो अगली वात कही है कुछ इमानदार लोग संत होते हैं तो इसका जो है दोस्तों वो वेन डाइकरम इस तरह से बन सकता है यह देखिए कुछ इमानदार लोग संत होते हैं तो यह हमने इमानदार लोग यह एडी लिख दिया मैंने इमानदार लोग कुछ इमानदार लोग संत होते हैं अब देखी अब इसके बेस पे हमें अंसर देखना की अंसर क्या होगा अब देखी यहाँ पे एक एक कोशन पे सोरी एक एक option पे हम बात करके देख लेते हैं कि सभी संत इमानदार होते हैं क्या हम यह कह सकते हैं दोस्तो और एक चीज़ मैं बता दू कि हमें केवल और केवल कोश्चन के अनिशार चलना है दोस्तो अगर कोश्चन में ये कहा जाए ना कि सभी के सभी साधू चोर होते हैं तो वो हमें मानना पड़ेगा अधार वाक्य अधार वाक्य हमें देखना है दोस्तो most important चीज़ ये है अधार वाक्य में अगर ये कहा जाए कि सभी के सभी चोर धार्मिक होते हैं तो वो हमें मानना पड़ेगा जो भी कहरा वो हमें मानना पड़ेगा ठीक है अधार वाक्य में तो अब देखिए अधार वाक से इसको सही कह सकते हैं और एक चीज़ और मैं बता दो कि इस तरह के जो कोशन होते हैं उसमें हमें जो definite तरीके से पता हो दोस्तों वही चीज़ हमें डिकलेर करने हैं वही उसका आंसर आएगा ये नहीं कह सकते कि संभावना वाला जो आंसर वो हम नहीं देंगे अब दिया था यहां पर ये तीन सरकल किये थे ये देखिए कुछ इमांदार लोग है और ये धार्मिक का सरकल है तो इमांदार और धार्मिक में ये देखिए ये जो पोर्शन है दोस्तों ये common आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कुछ इमांदार लोग है वो क्या होते हैं धा बार में किसी को अच्छे से समझ में सायद ना आए तो चलिए अब हम अगला कोशन करके देखते हैं ये कोशन नमबर हमारा दिसंबर 2014 में आया था इसमें देखिए धारवा के सभी कुत्ते सतंधारी है तो सबसे पहले हम कुत्ते लिख लेते हैं यहाँ पे हमने कुत्ते और एक बात फिर दोबारा मैं कहरे हूं कि हमें केवल इनके अधाब बक्रावाकिय के अनुशार चलना है रील लाइफ में क्या होता है वो हमें कुछ नहीं देखना है ये लिख लिया अब उसके बाद कोई बिल्यू जो है वो कुत्त नहीं है तो ये हमने बिल्ली लिख लि दोस्तों, ये हमने बिल्ली लिख ली और ये हमारा कुटा हो गया अब देखिए, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है ये जो हमारा ग्राफ है, दो तरीके से बन सकता है दोस्तों दोनों मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ यह देखिए एक तो हमारा यह बना चली हम आपको दोबारा बना के दिखा देता हूँ जैसे सबसे पहले हमने कुट्टा लिखा और फिर हमने सतंधारी लिखा यह S लिख दिया और फिर हमने यह बिल्ली लिख दी यहां पर ठीक है एक तो ये बन सकता है हमारा और दूसरा जो है वो किस तरह से बन सकता है वो ऐसे बन सकता है जैसे ये हमने कुत्त लिख दिया ये हमने बिल्ली लिख दी और ये हमने सतंधारी लिख दिया ये ग्राफ भी इसका बन सकता है क्योंकि इसने एक बात कही है कि सभी कुत्ते सतंधा यह लिख दिया अब आगे है कि कोई बिल्ली कुता नहीं है तो इसमें देखे यहां भी कोई भी बिल्ली कुता नहीं है वो हमने अलग लिख दी यह चीज और यहां भी कोई भी बिल्ली कुता नहीं है लेकिन हमें यह नहीं पता कि जो बिल्ली है वो सतंधरी है या नहीं है य हम संभावना लगा रहे हैं कि ये इस तरह भी ग्राफ बन सकता है तो ये दोनों ग्राफ हमने एक वर ड्रो करके देख लिए अब देखते हैं जो हमारे निसकर्स है निसकर्स में ऐसा कौन सा निसकर्स है जो बिलकुल 100% सही होगा ठीक हमें निसकर्स वही देना होता है जो 100% स अच्छे तरीके से नहीं कह सकते दोस्तों क्यूंकि हमने आप यह दो ग्राफ बना के देखे अगर ग्राफ एक ही बात करें तो इसमें कह सकते हमारे अधार वाक्गे इसके नदर इन्दर बिल्ली और शतन धारी उसके अंदर डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं दिखाया गए तो हम अच्छे तरीके से कोई डिसीजन नहीं ले सकते हां हम संभावना लगा सकते हैं हां ऐसा हो सकता भी कोई भी बिल्ली वो सतंधारी नहीं है लेकिन हमें संभावना उपे नहीं चलना हमें 100% जो आनसर मिले उसी को राइट करना है अब आग अगली बात आती है कोई बिल्ली कुता नहीं है अब ये देखे ये बिल्कुल सही बात है दोस्तों ये 100% बात सही है क्योंकि इसने ये कहा है कि कोई बिल्ली कुता नहीं है और यहां पे कोई कुता बिल्ली नहीं है तो दोनों की दोनों जो बात है वो बिल्कुल सेम है एक से थोड़ी सी ऊट पटांग तो है यानि कि यहां पे इन्हों ने बिल्ली कुता नहीं कह दिया और यहां पे कुता बिल्ली नहीं है तो बात तो एक यह दोस्तों जो सब्द है वो आगे पीछे कर दिये तो अप्शन नमर जो थरी है दोस्तों वो अपना सही हो सकता है एक इस पे टिक कर लेते हैं उसके बाद में कोई भी कुता गैर सतंधारी नहीं है इसका मतलब यह है कि हमारे पास ऐसा कोई भी कुता नहीं है जो दूध ना पिलाता हो क्योंकि यहां पे इन्हों ने यहां पे दे दिया सभी कुते सतंधारी है तो यहां स इसका क्या अर्थ निकलता है कि कोई कुटा गयर सतंधारी नहीं है तो इसका जो राइट आँसर होगा धौशतो 3 और 4 यानि कि इसका C जो आँसर है दोस्तो वो इसका राइट आँसर हो जाएगा और जूसतों अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आते तो आप हमें WhatsApp मैसेज कर सकते हैं आप हमारा Paid Group जोइन कर सकते हैं उसमें हम आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं कोई भी बात आपको समझ में ना आए तो चलिए अब हम अगला कोशन करके देखते हैं आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा यह हमारा जून जुलाई 2016 में आया था यह कोशन आप करके देखना दोस्तों मैं आगे और कोशन करवा देता हूँ जैसे जो हमारे 2017 में या 2018 में जो कोशन आये वो करके मैं दिखा देता हूँ आपको यह हमारा अगेस्ट हाँ यह कोशन हमारे लिए करना जुरूरी है दोस्तों यह देखिए अगेस्ट 2016 के अंदर यह कोशन आया था और यही कोशन हमारा यह देखिए नवंबर 2017 के अंदर आया था यहाँ पे आप देख सकते हैं नवंबर 2017 में सभी चमगादर सतन पाई होते कोई भी पक्सी चमगादर नहीं होता यह है और यहां पर यह देखिए अगस्त 2016 में भी यही बात कही है सभी चमगादर सतन पाई होते पक्सिया चमगादर नहीं होते तो बात से में दोस्तो कोशन एक है लेकिन अलग-अलग एर में दिये हुए है तो आप देख सकती कि डिट्टो कोपी कोशन भी रीपीट होते है कोशन पेपर के अंदर लेकिन आपने साइध आज तक ये बात नोट नहीं की होगी तो आज से ये बात नोट करके चलिए दोस्तो आपके लिए ओल्ड पेपर करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इनमें सो बहुत कोशन डिट्टो कोपी रीपीट होते हैं चलिए अब हम ये कोशन करने की कोशिश करते हैं इसमें देखिए इसमें क्या कहा है कि सभी चमगादर सतन पाई होते हैं और सतन पाई का ये अभी हमने ये किया था ये देखिए कुत्ते वाला भी किया था तो सतन पाई से तीन कोशन हमारे अभी तक आ चुके हैं आगे भी इनके आने के संभावना है तो एक वर फिर ये कर ल लिया सभी चमगादर सतन पाई होते हैं ये हमने सतन पाई यानि की S ड्रो कर लिया और ये जो ग्राफ है दोस्तों ग्राफ नंबर एक हमारा बन गया अब अगली बात आती है पक्सियां चमगादर नहीं होते अब पक्सी हमने यहाँ पे अब देखी पक्सिया वो चमगादर नहीं होते तो इसके इसका ये बन सकता है दोस्तो ये बन सकता है ये हमने लिख दिया पक्सी पक्सिय वो चमगादर नहीं होते एक तो इसका ये बन सकता है दोस्तो ग्राफ दूसरा ग्राफ इसका क्या बन सकता है इसका ग्राफ दूसरा ये बन सकता है ये हमने चमगादर लिखा यहाँ पे और फिर ये हमने सतन पाई लिख दिया यहाँ पे ऐसे सतन पाई और यहाँ पे हम पक्सी लिख सकते हैं तो यह भी यही बात कहरा है दोस्तो चमगादर और पक्सी इन दोनों का कोई रिलेशन नहीं है यहाँ पे इन्होंने कहा है कि पक्सिया चमगादर नहीं होते तो चमगादर और पक्सी को हमने बिलकुल अलग कर दिया और यह जो ग्राफ नमबर एक है इसमें भी चमगादर और पक्सी को हमने अलग कर दिया बिलकुल यहाँ पर आप देख सकते कोई रिलेशन इनके अंदर नहीं है लेकिन पक्सी और सतन पाई इनके अंदर relation में भी सायद हो सकता है हमें पता नहीं है ये बात इन्होंने यहाँ पे कलियर नहीं कि सतन पाई और समगादड के बारे में कलियर बात इन्होंने नहीं की है और इसका जो दूसरा है ये ऐसे भी हो सकता है सतन पाई और पक्सी के बीच में अब देखी अब हम इसका आंसर ड्रो करने की कोशिस करते हैं अब देखी पक्सिया सतन पाई नहीं होते अब देखिए पकसियां जो है सतन पाई नहीं होते ये बात हम नहीं कह सकते दोस्तों होते है नहीं होते ये हम 100% नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते कि हमने दोनों तरह के ग्राफ बनाए है इस ग्राफ के अंदर कुछ पकसी सतन पाई हो सकते है और इसमें कोई भी पक्सी सतन पाई नहीं हो सकता तो हम 100% तरीके से नहीं कह सकते कि क्या सही होगा क्या गलत होगा अब हम अगला देखते हैं चमगादर पक्सी नहीं होते यह बात बिल्कुल 100% राइट दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने कहा है कि पक्सी चमगादर नहीं होत तो इसका मतलब यह है कि चम गादड है वो भी पक्षी नहीं होते यहां पर यह जो बीज ओप्सन दोस्तों यह 100% accurate बात कह रहा है तो एक तो यह बी एक बार माल लेते भी इसका सही होगा अब देखते हैं अगला सभी सतनपाई चम गादड होते हैं अब यह देखी यह बात भ कुछ नहीं पढ़ा इन्होंने यहां पर कुछ अच्छे तरीके से नहीं बताया हम कितना है कि वो यह संभावना लगा सकते लेकिन संभावना इस तरह के question में नहीं चलती तो C है वो हम नहीं कह सकते अब option number D आता है कुछ सतनपाई चम गादड होते हैं अब देखी यह बात सही है दोस्तों क्योंकि यहां पर हमने यह देखा कि सारे के सारे जो समगादड है वो सतनपाई होते हैं तो इसका उल्टा क्या होगा कि कुछ सतनपाई जो होते हैं इस चीज़ को आप थोड़ा साथ ध्यान देके समझना और आपको बिलकुल असानी से बात समझ में आ हैं आप और अब क्या करते हैं अब हम अगला कोशन करने की कोशिस करते हैं और यह जो कोशन है दोस्तों यह कोशन आप खुद करना और कोशन नमबर 29 29 का आंसर आप मेरे को सभी बताना कमेंट बॉक्स के जरीए कि इसका आंसर क्या आएगा यह कोशन मैंने आपको अभी कर है ठीक है यह कोशन आप करके बताना मेरे को और चलिए दोस्तों अब हम अगला कोशन करके देखते हैं यह कोशन हमारा दिसम्बर 2018 के इंदर आया है यह देखे इन्होंने कहा है कि Some Flower Are Red तो सबसे पहले हम इसका जो ग्राफ है वो ड्रो कर लेते हैं Some Flower यानि कि सबसे पहले हम कुछ Flower Red है यह हमने एक मिनिट रुके इसका बड़ा ड्रो करते है यह हमने Flower यह एफ लिख लिए यह Flower है Some Flower are red, यह हमने red लिख लिए यह red इस तरीके से, ठीक है, उसके बाद में all roses are flower, यह बात कहरा है, सभी के सभी rose है, वो हमारे flower है, आर से लिख लिए, मैंने roses को flower लिख लिया, अब आगे इसका जो conclusion है, वो देखते हैं, क्या है, इसे ने कहाई कि option नमबर एक जो दिया है some roses are red तो ये बात हम 100% सही नहीं कह सकते दोस्तों कि जो हमारे roses ये कुछ roses वो red होंगे ये बात हम नहीं कह सकते 100% तरीके से नहीं कह सकते अगली है दोस्तो some red things are flower ये कह रहा है कि कुछ लाल वस्तुए flower होती है ये बात इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों क्योंकि यहाँ पे हमने पढ़ा है कि some flower are red यानि कि कुछ flower कुछ फूल जो होते वो हमारे लाल होते हैं और option number two में इसमने कह है कि some red कुछ लाल चीज़े हमारी फूल होती है तो ये इसकी बात बिल्कुल 100% होगी अब देखते हैं अगला question sorry अगला option some flower are roses some flower ये देखे some flower और roses ये बात भी इसकी 100% सही होगी क्योंकि इसने यहाँ पे कहा है कि all roses सारे के सारे जो रोज है गुलाव के फूल है वो हमारे क्या होंगे फूलोवर होंगे तो इसका मतलब ये है कि तो हमारा option number 3 ये भी हमारा सही हो जाएगा अब अगला देखते है all roses are red ये बात हम बिलकुल नहीं कह सकते दोस्तों all roses are red नहीं कह सकते क्योंकि हमने यहाँ पे red और roses का अच्छे से define नहीं किया हुआ हिनोंने हाँ इसमें हम संभावना लगा सकते लेकिन संभावना नहीं चलेगी तो उसका जो right answer है दोस्तों वो हमारा A हो जाएगा B and C only इसका answer हो जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से question कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाएगे बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़ेए असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम पेपर फर्स्ट लोजिकल रिजिनिंग में एक नया टोपिक करने वाले हैं यह टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना पहले हम भारतिय दर्सन सास्तर में परमान की बात करते हैं परमान होता क्या है उसके बाद में परमान से रिलेटिड जो भी हमारे टोपिक है वो सभी करेंगे देखिए परमान क्या होता है परमान उसे कहते है जो सत्य ग्यान प्राप्त करने में सहायता करें जिससे हमें यह पता चले कि हाँ यह चीज बिल्कुल रियालिटी है और परमान का मतलब मोटा मोटा देखा जाए तो यह होता है और परमान के अंदर परमान को सिद क करने के लिए उसको सही तरीके से डिफाइन करने के लिए कई चीजों का हम यूज करते हैं उसके अंदर सब टोपिक आ जाते हैं जैसे प्रतेक्स हो गया अनमान हो गया उपमान हो गया सब्द हो गया अर्थप्ति हो गया अनुपलब्धिया अभाव हो गया तो इन सभी के बा और वो आता प्रतेक्स अब देखिए प्रतिक्स अपने कई कर देखा होगा सदोन की प्रतेक्स कि प्रमान की जरूरत नहीं होती लुक्त कि हम सब्छा अब प्रतेक्स होता है दोस्तों एक दम हमारी आँखों के सामने बिल्कुल कलियर कट कोई बात हो वो हमें दिखाई देज है उसके अंदर किसी वी तरह की छोपी वी बात ना हो अब देखे इसके अंदर क्या होता है मुखे रूप से क्या होता है इसके अंदर हम अपनी आत्मा मन और इंदरी यानि कि जो सेंस होती है हमारी स्रीर के अंदर उनके दोरा किसी चीज को जानना उसे समझना वो क्या होता है पर्टेक्स होता है जैसे कि मान के जलते हैं कि हमारे सामने आग जल रही है ये देखें जैसे हमारे सामने कहीं पर आग जल रही है इस तरीके से तो ये हमें बिल्कु हमारे सामने पर्तेक्स परमान हो और जैसे कि किसी को चोट लगी हुई हो तो हम उसको देख ले उसे खून बहता हुआ देख ले तो वो क्या होगा कि वो हमारे सामने पर्तेक्स परमान होगा किसी की जैसे हड़ी तूट गई हो हाथ कट गया उंगली कट गई तो वो एक हम उस देख लेते तो वो पर्तेक्स हमारे सामने पर्मान होता है, दूसरी तरफ अगर कोई हमें आके ये कहे दे भई उसे तो ना चोट लगी और उसका जैसे की हड़ी तूटगी, तो वो एक पर्तेक्स पर्मान नहीं है दोस्तों, वो हमें क्या है कि हम हमें कोई बता रहा है हम उसकी बातों पर केवल और केवल विश्वास कर सकते हैं और वो विश्वास हम उस पर उतना करेंगे अगला व्यक्ति देखना पड़ेगा वो कितना विश्वास योग्या है तो वो पर्टेक्स नहीं होता हमारे सामने पर्टेक्स वो जैसे नाम से ही पता चल रहा है हमें अनमान लगाना हमें अंदाजा लगाना किसी चीज के बारे में इसे अब देखी इसके अंदर अनमान के अंदर क्या होता है कि ऐसी कोई चीज जिसका हमें डायरेक्ट रूप से पता नहीं चल रहा हो जिसका परतेक्स रूप से हमें कुछ पता नहीं चल रहा हो तो वहाँ पे हम क्या करेंगे अनुमान लगाएंगे भी हाँ यह हो सकता है यह हो सकता है वहाँ पे हम अपनी जो thinking है वो दोडाएंगे कि क्या क्या हो सकता है संभावना है वहाँ पे देखेंगे अब देखेंगे जिसे यहां मैंने एक example दिया हुआ है जिसे यहां पर आप देख सकते कि यह धुआ है यहां पे इतना धुआ है black black तो यहां पे हम हमें नहीं पता कि यहां पे आग जल रही है या पटाको का धुआ है या फिर artificial कोई धुआ है यहाँ पे किस तरह का धुआ है यह हम नहीं कह सकते हम अंदाजा लगा सकते कि हाँ यहाँ पे आग लगी हुई होगी हम अंदाजा लगा सकते अनुमान यहाँ लगा सकते है लेकिन 100% नहीं कह सकते कि यहाँ पे क्या चीज़ है देखिए यहाँ पे होने को कुछ भी हो सकता है जैसे कि किसी मसीन के दवारा यह ध्हुआ छोड़ा गया हो या फिर यहाँ पर आग लगी हो और या फिर यहाँ पर पटाके जलाए गए हो तो कुछ भी यहाँ पर हो सकता है हम केवल और केवल अनुमान लगा सकते हैं ठीक है और उसके बाद है दोस्तों उसके बाद मैं बताओं आपको उसके बाद है उपमान उपमान का मतलब होता है दोस्तो एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ comparison करके कुछ अर्थ निकालना समझना ठीक है देखे इसके अंदर क्या होता है जैसे कि किसी वी वस्तु को हम दूसरी वस्तु से compare करते हैं और फिर मैंने आज एक नील गाएं देखी और वो तो बहुत भाग रही थी तो दूसरा वैक्ति है वो सोचे गा यार नील गाएं कैसी होती है तो वो पहले वाला वैक्ति बताएगा वह जो नील गाएं होती है उसके भी चार टांगे होती है और गाएं जैसा सरीर होता है उसका यान उनके अंदर जो समानता हैं वो बता के उसे समझाने की कोशिश कर रहा है तो जहां पे comparison करके कोई बात समझाई जाए उसे हम कहते हैं उपमान कहते हैं और दोस्तों यहां पे English Hindi में आप देख लेना क्यूंकि कई वार हम Hindi में confused हो जाते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हैं हमारे पास सब्द अब देखे सब्द परमान के अंदर क्या होता है दोस्तों और इसे वर्वल टेस्टनोमी भी कहते हैं अब देखे सब्द परमान के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम किसी के कहे गए सब्दों पे ही विश्वास करते हैं हमें परतेक्स रूप से नहीं पता होता हम अनुमान भी नहीं लगा सकते वहाँ पर परतेक्स रूप से भी हमें नहीं पता होता और उसे हम टेस्ट भी नहीं कर सकते हम केवल और केवल जो व्यक्ति जो बात कह रहा है उसी पर हमें विश्वास करना होता है अब देखी इसके अंदर क्या होता है एक example देके मैं आपको समझाता हूँ आप Hindi में यहाँ पढ़ ले ना मैं example दे रहाँ आपको देखी अगर कोई वेग्यानिक आके हमें ये कहे कि चांद और पृत्वी के बीच की दूरी इतनी है 3,84,400 किलोमेटर इन दोनों के बीच की दूरी है तो ये क्या है दोस्तों ये हमें विश्वास करना होगा वेग्यानिक की बात्तों पे हम खुद वो तो नहीं है ना कि हम इसकी डिस्टेंस हम आपने चले कि कि कितनी है कम है ज्यादा है क्या है और ना ही हम परतेक्स रूप से देख सकते कि चांद और पिर्थवी के अंदर कितनी दूरी है हम नहीं देख इसके अंदर परतेक्स भी नहीं है यानि कि डिरेक्ट रूप से हम नहीं देख सकते कि दोनों के अंदर कितनी distance है ना ही हम इनके अंदर अनमान लगा सकते और ना ही इसके अंदर उपमान यानि कि comparison कर सकते इसके अंदर क्या है कि जो विज्ञानिक ने कह दिया उस पे हम विश्वास कर सकते हैं तो यह होता है हमारे पास सब्द परमानी यानि कि जो व्यक्ति कुछ बात कर रहा है तो उस पे विश्वास कर लेना जैसे कि हमने देखा होगा कि अपने आप हमें बाबा जो लोग बनते हैं वो कहते कि भगवान ऐसा होता है यह करने से यह होता है हम क्या करते हैं कि उनकी बातों पे विश्वास कर लेते हैं हमें डाइरेक्टर रूप से नहीं पता होता कि सचाई क्या है जूट क्या है कैसे हम केवल और केवल उनकी बातों पर विश्वास कर लेते हैं तो उसे कहते हैं सब्द पर्मान कहते हैं और नमबर फाइव पर आता है दोस्तों अर्थापती अब देखिए अर्था जो प्राप्ति होती है हमें ग्यान की उसे हम अर्थाप्ति कहते हैं अब देखिए इसके अंदर क्या होता है जैसे हम मान के चलते हैं कि एक व्यक्ति है देववत देववत हमने नाम मान लिया इसका देववत दिन में भोजन नहीं करता लेकिन फिर भी वह मोटा है अब देख कि इसके अंदर क्या होगा इस वाक्ते में ने खाना तथा फेbs मोटा होना इन दोनों कषक दोम समनाय की उत्पतिन नहीं होते यानि कि आप देखें हम यह कहले कि कोई वैक्ति है वह कुछ भी नहीं घाता और फिर भी मोटा है तो दोनों की दोनों जो बात है वह फिट नहीं बैट रही तो यहां पे हम क्या अर्थ निकाल सकते हैं कि इसने कहा है जो देववता दिन में यानि कि जो डे है डे में भोजन नहीं करता लेकिन फिर भी वो मोटा है तो यहां से क्या अर्थ निकल रहा है यहां से यह अर्थ निकल रहा है कि जो देववता वो नाइट को बोट कुछ खाता होगा यहां से हम अपनी तरह से एक आंसर निकाल लेते हैं उससे हमें पता चल रहा कि अगर ये इनसान दिन में भोजन नहीं करता तो उसका मतलब सिधी सी बात ये कि ये रात को खाना खाता होगा इसलिए ये मोटा है तो इस तरीके से यानि कि अर्थ जो न यानि कि किसी चीज के अभाव होने से किसी चीज की कमी होने से हमें कुछ ग्यान प्राप्त हो उसे हम कहते हैं अनुक लब्धिया अभाव कहते हैं अब देखे इसके अंदर क्या होता है मैं एक्जाम्पल के थरू समझाने की कोशिस करता हूँ जैसे कि हम मान के चलते हैं कि हमें पता चलता है कि हमारे टीचर के पास पैसे नहीं है हमारे टीचर के पास क्या है पैसे नहीं है हमें ये पता चलता है उनके अभाव के बारे में पता चलता है कि उनके पास पैसो का अभाव है इतनी बात हमें पता चल गी तो इससे क्या है कि इससे हम कई और चीजे निकाल सकते हैं, कई और अर्थ निकाल सकते हैं, जैसे कि अगर इनके पास पैसे नहीं हैं, तो इसलिए श्ट्रेस में रहते हैं, इसलिए हमें अच्छे से नहीं पढ़ा पाते हैं, और इसलिए इनका ज्यादातर लोगों के साथ ज धगड़ा होता है तो एक चीज का अभाव का हमें पता चला और उस अभाव से हम कोई अर्थ निकाले या कुछ और समझे तो उसे हम क्या कहेंगे अभाव या फिर अनुपलब्धी परमान कहेंगे तो दोस्तों ये थे आज के हमारे मुख्य रूप से छेत रहके परमान इन मे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का वटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके हैं थेंकियो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े हैं असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है मारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम लोजिकल रिजिनिंग के अंदर कुछ और नए टोपिक करने वाले हैं जैसे कि अनमान, व्यापती, हेतातवभास इनके बारे में हम बात करेंगे वैसे तो हमने इसके उपर एक पहले वी वीडियो बनाई है प्रमान, अनुमान, उपवे, सब्द वगरा के बारे में उन सभी के बारे में वीडियो बनाई है आप वो वीडियो देख सकते हैं लेकिन कुछ और टोपिक हमारे रहे गए थे तो वो सभी के सभी आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं इन में से कोशन आने की काफी संभावन हैं दोस्तों क्योंकि ये टोपिक हमारे अभी रिसेंटली एड हुए हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से नोट्स देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्ली एर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे कि आज तक रिसर्च के कोशन आ चुके हैं वह हमने अलग रखें टीचिंग के कोशन अलग रखें इस तरी के से सभी 10 यूनिट के जो कोशन हैं आपक कि किसी चीज़ करना हमें अनमान लगाना वह या चीज़ क्या हो सकती है अनमान लगाकि किसी फाइनल प् Liberty पर जा उयां इन्परेंस कहलाटा है अब एक उधान लेकशन चलते हैं या प्त गो पताइबर किसी पहाड़ के ओपर घुपर और तो वहाँ पर यहां क्या मैं वहाँ आग लगी हुई हो तो अनमान लगाना इस तरह से दिखिए यहाँ पर मैं थोड़ा एक्जम्पल दिखा देता हूं जैसे यहाँ पर धुआ उठ रहा है तो हम अनमान लगा सकते कि यहाँ पर आग लगी हुई होगी और इसके बारे मैंने एक जो पहली वीडियो थी उ जो हम आपको उधार में बता रहा हूं और अब देखे दोस्तों अनमान के पांच अव्याव होते हैं पांच एलिमेंट हम कह सकते हैं पहला है प्रतिग्या प्रतिग्या का मतलब क्या होता है अर्थार्थ जो बात सिध करनी हो उसका कथन यानि कि कोई भी बात हमें प्रूव करना क्या कथन है क्या स्टेटमेंट है उसे हम कहते हैं प्रतिग्या कहते हैं उधान के लिए परवत के उस पार आग है ठीक है जैसे कि हम कहें कि पहाड़ के उस और आग लगी हुई है या उस और धुवा है इस तरह से हम कोई बात कहें उसे सिध करने के लिए दोस्तो हेतू, अब देखे हेतू में क्या होता है क्यों ऐसा अनमान किया जाता है इसका कार्ण, यानि कि हम जैसे अनमान लगा रहे हैं कि वहाँ पर आग लगी हुई है तो आग लगी हुई है यह अनमान लगा रहे हैं क्यों लगा रहे हैं इसका क्या रीजन है तो उसे हम कहेंगे हे तू यानि कि उधान के लिए देखे क्योंकि वहां पर धुआ है वहां पर आग क्यों है क्योंकि वहां पर धुआ है रीजन हम दे रहे हैं तो उसे हम क्या कहेंगे हे तू कहेंगे उसके बाद है उधान उधान जैसे कि उठाण치가 मतले उठाण example, जैसे कि जहाँ जहाँ दुआ होता है, वहाँ वहाँ आग होती है, जैसे चूले में, जहाँ-जहाँ आग नहीं होती, वहाँ वहाँ दुआ नहीं हो सकता, तो ये चीज़े, यानि कि हमने एक चीज़ समझी, तो हम क्या कहेंगे हम उधान देंगे अगर हमने कोई चीज अच्छे से समझ लिए उसका दूसरी जगह पर फिर उधान देंगे जैसे कि यहाँ पर हमने प्रूव कर लिया भी द्धुए से जहां-जहां धुआ होता है वहां-वहां आग हो सकती है तो फिर आगे भी अगर हम कहीं पर धुआ देखे तो हम यह कहेंगे कि यहां आग हो सकती है अब आगे है दोस्तो उपने उपने के अंदर क्या होता है दोस्तों इसके अंदर जैसे उधान में हम देखे यहां भी धुआ मौजूद है तो इसका मतलब क्या है यहां भी याग हो सकती है अगर हमें उसी तरह की कंडिशन कहीं और पर दिखाए दे तो वैसी ही सिचिवेशन और वही रिजल्ट आ सकता है इसका मतलब यह होता है फिर है निगमन निगमन का मतलब यह होता है दोस्तों हम देखे चोटी चोटी चीज़े लेके चलते है चोटी चोटी चीज़े लेके चलते है और उसके बाद में जो रिजल्ट निकलता है फाइनल डिसीजन जो निकलता है उसे हम कहते है निगमन कहत और वहां से हमें पता चल गया कि हाँ रियल में आग जल रही है तो इससे क्या सिध हो गया कि जहां धुआ होता है वहां पे आग होती है यह हम कह सकते हैं तो इसे हम निगमन कहेंगे अब आगे आता है दोस्तो हमरे पास अनमान के भेद अनमान के भेद क्या है इसके अंदर मुख्य रूप से जैसे पुर्वत पुर्वत एक दिया है इसका क्या मतलब होता है कार्ण से कार्य अनमान जैसे जैसे कि मेग से भावी फिरिष्टी का इसका मतलब किया दोस्तों पुर्वत यानि कि पहले से ही अंदाजा लगाना कोई काम होने से पहले उसके बारे में अंदाजा लगाना कि क्या होने वाला है जैसे कि मान के चलते हैं हमारे जब बारिश होते हैं बारिश होने से पहले सेसवत अब देखे सेसवत का मतलब क्या होता है इसकंदर ये होता है कि जैसे नाम सही पता चल रहा है सेस यानि कि कुछ बचने के बाद जो हम अनमान लगाई जैसे कि मान के चलते हैं कि बहुत बारिश होने के बाद बिल्कुल साफ मोसम हो गया धूप निकल गी सब कुछ सही मोسم हो गया तो फिर हम क्या result निकालेंगे फिर last में ये result निकालेंगे वही अब बारिस नहीं होगी और कई वारा हमने देखा हुआ होगा आपने देखा होगा कि जब धूप होते हैं बहुत धूप होते हैं लेकिन उसके बावजद भी बारिस हो जाती है तो वो हमारा जो अनम लग जाता है लेकिन ज्यादातर हम क्या करते हैं कि जैसे धूप वगरा निकल गी तो लाश्ट के इंदर रिजल्ट यहीं निकलते हैं अब धूप निकल गी है तो इसका मतलब है बारिश नहीं होगी तो यह होता है सेस्वत और अब आगे दोस्तों हमारे पास समान्य तो द्र प्रोलम हो सकती है तो मैं आपको बिल्कुल असान बासा में बता रहा हूँ समान्य तो दृष्ट का मतलब क्या होता है जैसे नाम से ही पता चल रहा है जिसमें हम कंपेर करें एक छीज का दूसरी से चीज के साथ कंपेर करके हम बता दे कि यह होने वाला है ठीक है जैसे कि हम मानके चलते हैं कि हम किसी बच्चे ने देख लिया वे शाम के टाइम में जो सूरज उस तरफ जा रहा है और जाके वो छिप गया यानि कि सुर्यास्त हो गया इविनिंग हो गी तो अगले दिन जब बच्चा देखेगा कि हाँ सूरज वहां पे जा तो उसे हम क्या कहेंगे समान्य तो द्रश्ट यानि कि एक समान सिच्वेशन का कंपेर करना किसी दूसरी चीज के साथ तो उसे हम कहेंगे समान्य तो द्रश्ट और अब हम आगे देखते दुस्तों व्यापती देखे व्यापती का मतलब क्या होता है मैं इसके अंदर आपक दो तरह की चीज़े यहां पे हैं देखिए मैं आपको बिलकुल असान भासा में समझाने की कौशिश करूँगा आप चाहे तो यहां पे हिंदी में पढ़ सकते हैं लेकिन यह हिंदी लैंग्वेज है थोड़ी टफ हो सकती है आपको यह भी समझ में ना आए तो चलिए अब ह हम इसके वारें बिलकुल असानी से समझने की कौशिश करते हैं देखिए व्यापत का मतलब क्या होता है जहां जहां धुआ रहता वहां आग रहती है यह हमने एक result निकाला था उपर निगमन जो निकाला था धुए और आग में जो संबंध है इसी को व्यापती कहते हैं अगर हमारे पास धुआ ना हो तो हम आग का मतलब नहीं निकाल सकते हैं और अगर आग ना हो तो फिर धुए का कोई अर्थ नहीं निकलता तो यहां धुए में आग की व्यापती है अब देखिए धुए में क्या है आग की व्यापती है आग इंकलूड है धुए के अंदर तो आग को हम क्या कहेंगे, व्यापति कहेंगे, अर्थ अर्थ, आग व्यापत है, और धुआ व्यापति है, नहीं कि किसी चीज के अंदर दूसरी चीज का include होना, और उससे कोई result निकला, व्यापती, व्यापति का मतलब मैं क्या बताऊँ आपको, मैं थोड़ा-थोड़ा सम समझ पा रहा हूं लेकिन उसको explain नहीं कर पा रहा व्यापती का मतलब यह होता है कि कुछ चीज include होना व्यापत होना उसके अंदर ठीक है तो उसे हम व्यापती कहते हैं और अगर आपको फिर भी यह बात समझ में ना आए दोस्तों व्यापती क्या होती है तो प्लीज आप एक व्यापों पर भी आप हमसे सवाल जवाब कर सकते हैं हम आपको जवाब देने की पूरी-पूरी कोसिस करेंगें देखे देखे दोस्तो हम बात करते हैं हेता तव हास की द्गmis इसके नाम से यह हमें हमें पता चल रहा है अगर इसके नाम को हम de टोड़े संधी करे तो देखे हेतात वहास दो सब्स से मिलके बना है हेतू पलस में अभहास ठीक है हेतू का मतलब होता किसी चीज का होना और अभहास का मतलब है उसका ना होना अब देखे इसका मैं पूरा मतलु समझाने की कोशिश करता हूं देखे काफी बार हमारी जिन्दकी में ऐसा होता कि हमें लगता कि ये चीज ऐसी होगी और हमें पूरा विश्वास होता कि ये ऐसा ही होगा ये काम होगा ये चीज होगी ये ऐसी ही होगी लेकिन बाद में जाके हमें पता चलता है कि नहीं ये ऐसी नहीं है इसका reason कुछ और है और यही example हमारा उसी के उपर बैठ रहा है जैसे कि मैंने बताया था कि एक परवत है परवत के दूसरी तरफ धुआ उठ रहा है तो हम ये सोच सकते हैं कि वहाँ पर आग लगी हुई हो और हम सभी मान के चले कि हाँ वहाँ तो आग है पता नहीं क्या होगा ये होगा वो होगा बहुत सारी चीजे हम अपने मन के अंदर कर लेते हैं लेकिन बाद में जाके पता चलता है वहाँ पर आग नहीं लगी हुई वहाँ पर तो कुछ आर्टिफीशियल वर्क चल रहा है या कुछ और काम हो रहा है इसलिए वहाँ पर ज़्यादा धुआ है लेकिन वहाँ पर आग नहीं है यानि कि हमने हेतु का मतलब यानि कि वहाँ पे हमने कुछ ऐसे चीज देखी जिन से हमें ये लग रहा हो कि वहाँ पे आग है यानि कि चीज के मतलब यानि कि वहाँ पे हमने धुआ देखा एक एविडेंस देखा कि धुआ है तो उस वज़े से आग हो सकती है लेकिन फिर क्या हुआ अभास हुआ उस जो आग है वो आग नहीं है उसका हमें अभास हो गया उसकी कमी हमें नजर आई तो इसे हम कहेंगे हितात अभास कहेंगे ठेक है तो दोस्तो इन में से जो कोश्चन आएंगे वो सिंपल बेसिक कोश्चन आने की संभावना है क्योंकि यह जो है भारतिय दर्शन सास्तर हमारा मेन सब्जेक्ट नहीं है यह बेसिक है हमारे पेपर फर्ष्ट के अंदर तो कॉस्टन भी बेसिक आने की संभावना है इतना ज्यादा डीपली इसमें से नहीं पूछा चाहेगा यह हम उमीद करते हैं और दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आपको हमारी आने वाले वीडियो को असानी से देख सके हैं थैंकियो दोस्तों निमिजनेट एक्ट कम्प्लिट स्टडी नॉट्स लाइब मोग टेस्ट फोर पेपर फेपर फेश्टन सेकिंड ओल्डियर पोशन पेपर बारा से लेके दिसंबर 2019 तक फोर पेपर फेपर फे सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़ेए असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहुतास निमिया और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल निमिजिनेट परोपे दोस्तो आज हम भारतिय दर्शन सास्तर के अंदर परमान, सब्द, उपमान और अर्थापती इतियादी में से काफी कोश्चन करने वाले हैं दोस्तो इस में से जून 2019 में और दिसंबर 2019 में काफी कोश्चन आये हैं और आज किस वीडियो में हम वही कोश्चन देखने वाले हैं कि किस तरह से कोश्चन आये हैं और किस तरह से हमें उनको करना है और दोस्तों पहले हमने एक वीडियो बना रखी है और उसके अंदर हमने आपको भारतिय दर्शन सास्तर में बहुत अच्छे तरीके से समझाया है अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखे तो जल्दी से जल्दी आप हमारी वो वीडियो देखे क्योंकि उसके बाद ही आप अच्छे तरीके से इस वीडियो को समझ पाएंगे और दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना क्यूंकि ये जो वीडियो है हमारे जून 2020 एक्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाली है और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल निमीजनेट परो सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके और दोस्तों इसके साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारी अप निमीजनेट डाउनलोड नहीं किया है पीडियोफ बना रखी है तो यह हमारी लॉजिकल रिजनिंग की पीडियोफ है तो इसमें मुख्य रूप से जो हमारे भारत्री दर्सन सास्तर में से जो कोशन आये उनको हम देखने वाले हैं यह देखे दोस्तों यह जो कोशन है ना यह हमारा डिट्टो कोपी रिपीट आप मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले यह देखे 21 जून 2019 इवनिंग सिफ्ट का पेपर है यह और इसके अंदर कोशन नंबर 27 देखिए इसमें इन्होंने दिया है नीचे दिये गए उधान पर विचार कीजिए इन्होंने एक उधान दिया है देवदत मोटा हो रह अब देखिए इन्होंने एक बात कह दी और इसके बाद में खुद ये विचार कर रहे हैं उसके उपर एक अनुमाल लगा रहे हैं ठीक है तो इसमें इन्होंने कहा है कि नीचे दिये गए विकल्पों की साहिता से उप्यूक्त उधान में नेहरत तरक की पहचान किजिए इ यह जो हमारा यहां पर उधारन है इसमें कौन सा तरक है अब देखिए इसे दोबारा से हम समझने की कोशिस करते हैं क्योंकि दोस्तों यह जो कोशन है हमारा डिक्टो कोपी रिपीट हुआ है दिसंबर 2019 में भी तो यह हमारे लिए समझना बहुत ज्यादा जरूरी है देख यहां पर हमने इसका अर्थ निकाला इनकी इन्होंने जो उधान दिया है जो बात दी है इनमें देखिए वह रात को खाना खाता होगा तो हमने यहां पर इसका एक अर्थ निकाला है एक अनुमान निकाला है तो यहां पर क्या होगा दोस्तों इसका अर्था पती होगा रही है कि वो दे रात को खाना खाता होगा ठीक है तो यहां पर इसका जो आनसर होगा वो होगा अर्थापती यहां पे इसका आनसर आ जाएगा और यह हमने नोर्फ के अंदर भी क्रवाया हुआ है आप यह देख सकते यह Efendimiz बाहरतिए दर्सलिशाथ यहां पर इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर यह देखिए at 5 नंबर पर अर्था पती यहां पर आ देख सकते अरफापती अरफापती के अंदर होती हBut दिए दिन में कुछ भी नहीं काता फिर वी वह कुभ मोटा होता है इस बाक्यства में नए खाना है तथा पी मोटा होना, खाना ना है खाने के बाद भी मोटा होना, इन दोनों कथनों में सम्झेवे की उत्पति नहीं होती, आता है उत्पति के लिए रात्री में भोजन करता है, यानि कि यहां से हमें एक रिजल्ट निकल के आ रहा है कि वो दिन में खाना नहीं खाता तो रात को खाना खाता है तो यहाँ पे हमने बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया हुआ है नोट्स के अंदर भी तो आप ये नोट्स भी देख सकते हैं और सभी अच्छे तरीके से हमने समझाया हुआ है तो यहाँ से हम इसका अंसर दो है दोस्तों अर्था पती निकाल लेंगे यहां से तो इस तरह से दोस्तों हमें बिलकुल असानी से अंसर देना है और यही कोशन चलिए मैं आपको अब दिखा दिता हूँ कि 2020 के अंदर किस तरह से सोरी दिसंबर 2019 में किस तरह से यह रीपीट हुआ है वह हम आपको पहले दिखा देता हूँ ता कि आप अच्छे से समझ में आ जाए यह देखे दोस्तों यह हमारा 4 दिसंबर 2019 मौर्निंग सिफ्ट का पेपर आप यहां पे देख सकते हैं और यहां पे कोशन नमबर 39 49 नमबर कोशन देख सकते हैं इसमें इन्होंने कहा है देवदत मोटा है वह दिन में भोजन नहीं करता अत देवदत रातरी में भोजन कर रहा है तो यही बात है दोस्तों जो हमने पीछे बात की है वही कोशन है यह भारतिये तरक सास्तर में उप्यूक्त उधारने किस परकार का मामला है यह इन्होंने यहां पे पूछा हुआ है तो यहां पे देखिए यहां पे हमने बात की थी अर्थापती की बात की थी ठीक है तो वो इसका जो रिलेटिड है वो है दोस्तो नहीं तार्थ नहीं तार्थ का मतलब है दोस्तो इसकी बात के अंदर ही इसका अर्थ छुपा हुआ है यानि कि अर्था पती यानि कि अर्थ निकलना किसी बात से और वो अर्थ उसी बात के अंदर छुपा हुआ होना तो दोस्तों ये जो question है ना थोड़े से confuse कर सकते हैं हमें थोड़ा सा समझने समझना पढ़ेगा हमें इन question को थोड़ा confuse कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते कि इसका answer जो है नहीं तार्थ यानि कि इसी के अंदर इसका answer छुपा हुआ है अर्थापती इसको हम कह सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से हमें question का answer देना है और जो दोस्त ये कहते कि question repeat नहीं होते उनको मैं अभी और भी question दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से question repeat होते डिटो कोपी question भी repeat होते हैं तो चली मैं आपको एक दो question और दिखा दिता हूँ जो बिलकुल डिटो कोपी repeat हुए है ये देखे दोस्तों ये हमारा 2 दिसंबर 2019 morning shift का paper है और इन्होंने इसमें कहा है कि निमन लिखित में से किस परमान के संबंद में से विकल्प के बीच अंतर किया जाता है ठीक है यहां पर इन्होंने ये बात कही है अब मैं यहां पर एक चीज़ मान सकता हूँ कि आपको Hindi English में थोड़ी problem हो रही होगी पड़ेगा अपने आपको Hindi और English Language के लिए जो भी हमें उसी में समझने की कोशिश करनी पड़ेगी तो यहां पर इन्होंने का है कि निमन लिखित में से किस परमान के संबंद में से सवी कलप के बीच अंतर किया जाता है तो इसका अंसर है दोस्तों पर्टेक्स के अंदर क्या होता है दोस्तों बिलकुल हमारे सामने होता है हम फर्क देख सकते हैं क्या सही है क्या गलत है ठीक है और यही कोश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ अब आगे कब रिपीट हुआ है यह आप ध्यान से देख लीजे यहां पे दोस्तों दिसंबर 2019 morning shift का paper है और यही कोश्चन देखिए अभी यह देखिए दोस्तों 2 दिसंबर 2019 यह evening shift का paper है दोस्तों और उपर था हमारे पास morning shift का paper यह है evening shift का paper और इसके अंदर यह देखिए question number 15 यहाँ पे आप देख सकते हैं निमिलिखत में से किस परमाण के सम्मन्द में सम्विक से विकल्प के बीच अंतर किया जाता है तो इसका आंसर भी क्या है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्टेक्स वाद यानी की पर्टेक्सवाद अब दोस्तों एक चीज यहां पर ये आते हैं की क्या होता है अनुबान अर्थापती आस इस तरह के question है हमारे लिए जो काफी important है ये देखें ये हमारा जून 2019 का paper है और इसके अंदर मैंने पहले ही mark किये हुए है जो question हमारे important है ये देखें दोस्तों जैसे यहां पर इन्होंने कहा है ये question number 27 ने में लिखें तो तरक पर विचार कीजिए धवनी ऐस थाई है क्योंकि यह स्रव्य है ये देखें ये दोस्तों ये जो बात है इसकी बिलकुल confuse करने वाली है ये कोई तरक जो इसका बिलकुल सही नहीं बैठ रहा ये कहरा कि धवनी ऐस थाई है कि धवनी जो है वो स्थाई नहीं है ऐस थाई है ऐसे ही है क्योंकि यह स्रव्य है क्योंकि इसको हम स सकते इसलिए एस था यह तो इसका जो तरक है ना दोस्तों यह वे फिजूल का खर्च है बिलकुल बेकार इसका तरक है तो यहां पर इसका जो आएगा दोस्तों यह आएगा ओप्सिन नमबर एत तुछ तरक का हेतात वभास यानि कि तुछ तरक तुछ तरक यानि कि बेकार का merk, हaintsातवभास, हaintsातवभास का मतलब होता है कि हमें किसी चीज़ को देख के और किसी अन्ने चीज़ का अंदाज़़ा लगाना उसका अनुमाल लगाना ठीक है है यह हुता हितातवभास और यह हमने हमारे नोट्स के अंदर भी बताया हुए आपको यह जैसे अनुमान आ गया यहां पे और फिर परमान आ गया यह यहां पे और हेतातवास यह देखे यह आ गया हेतातवास तो यहां पे हमने बहुत अच्छे तरीके से बताया हुआ है आप यह देख सकते हैं अगर किसी दोस्त को नोट से चाहिए और बहुत अच्छे तरीके स किसी वी दोस्त को तो आप हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं paid course के अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरिके से त्यारी कराते पेपरफर्स की तो किसी वी दोस्त को +, if we had paid course, जोइन करना तो वो आप आप वह्में यह 26 जून 2019 एवनिंग सिफ्ट का पेपर है और इसमें इन्होंने का है नीचे दिये गए उधान पर विचार कीजिए यहां पर इन्होंने एक उधान दिया है यहां पर इन्होंने एक चीज का दूसरी चीज के साथ कमपैरिजन किया है यहां पर तो यहां पर बिल्कुल असानी से हम इसका अंसर दे सकते हैं आप देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा यहां पर देखना पड़ेगा कहां पर है तो सारे चीजे हमने करवाई हुई है यह देखे दोस्तों यह रहा कमपैरिजन यह रहा उपमान ठीक है तो इस तरीके से आपको अंसर देना है बिल्कुल असानी से आप दे सकते हैं और आगे हम देखते दोस्तों आगे किस तरह से कोशन रिपीट हुए है और किस तरह से हमरे लिए इंपोर्टन है यह है आगे हमने कोशन कर रही लिया और यह देखिए ये 3 दिसमर 2019 का पेपर है, इस्वर के अस्तितों को सिध करने के लिए भारतिये सास्त्रिये न्याये प्रमप्रा दवरा किस प्रमायन का प्रयोग किया जाता है, देखी, इस्वर के अस्तितों को सिध करना है हमें, ठीक है, तो उसके लिए कौन सा तर्क उपयोग में लाया जा सकते हैं उनको साइन्टिफिक रूप से अच्छे तरीके से हम सिद्ध नहीं कर सकते तो हम क्या करते हैं अनुमान लगाते हैं मंदिरों में जाते हैं वहाँ पर अपनी जो भावनाएं हैं उससे उनको फिल करने की कोशिश करते हैं ठीक है तो यह सभी चीजे क्या ते यह और देखिए इन में एक और तरीका मैं बताओं आंसर देने का अगर आपको सभी का पताओ कि अर्थापती क्यों यूज किया जाता है अर्थापती जैसे मैंने आपको अभी बताया कोई बात है बात से ही कुछ बात निकालना किसी आंसर तक जाना उस बात से ही तो वह होता ह अर्थापती वो पमान मैंने बताया अब ही जैसे comparison करना एक चीज़ का दूसरे चीज़ के साथ comparison करना तीसरे है दोस्तों पर्टेक्स पर्टेक्स होता है जो बिलकुल हमारी आँखों के सामने हो जिसे हम छू सकते हो देख सकते हो, सुन सकते हो यानि कि पर्टेक्स रुप से हमारे सामने हो तो उसे हम पर्टेक्स कहते हैं और आगे दोस्तों अनुमान यानि कि हम अनुमान लगा कि किसी चीज़ के होने या ना होने का दावा करें ठीक है तो इस तरह से हम बिल्कुल असानी से अंसर दे सकते हैं और आगे हम बात करें दोस्तों आगे ये जैसे हमने देवदत वाला कोशन कर लिया बिल्कुल असानी से मैंने आपको बताया है और एक और चीज़ दोस्तों यहाँ पे मापको बता दू यह जो कोशन है हमारा आया था दिसंबर 2019 के अंदर और यह हमारा 4 दिसंबर 2019 तरक सास्तर है उसके अंदर जो विचार धारा है उनका अनुकरम क्या है उनके जो सिक्वेंस क्या है सिक्वेंस इन्हों ने पूछ ली और जैसा आपको पता कि पेपर फर्ष्ट के अंदर सिक्वेंस के कोशन बहुत आते हैं तो यह हमारे लिए करना काफी ज़रूरी है यह यहां पर हम एक वार सिक्वेंस देख लेते हैं सिक्वेंस क्या है अंसर नंबर फॉर यहां पर इन्हों ने दिया है सबसे पहले आएगा प्रतिग्या फिर हेतु आएगा फिर उधारन आएगा फिर उपनिय आएगा और फिर निगमन आएगा अब दोस्तों बात यहां पर यह आती है कि प्रतिग्या क्या होती है, हेतु क्या होता है, उधान क्या होता है, उपनिय क्या होता है, और निगमन क्या होता है, तो दोस्तों में आपको बार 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 एक ही बात कह रहा हूं कि ये सभी चीजे हमने पहले की वीडियो में आपको बहुत अच्छे त वीडियो प्रतिज्र हो गया अब यहां पे व्यापति हो गया कि यहां करो यह सारी हम नहीं है कृपन है तो तो दोस्तो आज के लिए वसीत नहीं और किसी विडियों नहीं आए तो बाप हमें पूछ सकते हैं कमेंट वॉक्स के जरीए या आप हमें वर्टसप पे भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं और इसके साथ-साथ एक और जो कोशन है वो हम कर लेते हैं दोस्तों लाश्ट के अंदर ये देखे छे दिसंबर 2019 मॉर्लिंग शिप्ट का पेपर है इन्होंने यहां पे कहा है यदी वर्टसा होगी तो सूखा समाप्त हो जाएगा ये बात इसकी बिल्कुल सही है सूखा समाप्त हो गया अतव वर्टसा होई अब देखे इन्होंने यहां पे दो चीज़े दी है ध्यान से समझना है हमें यदी वर्षा होगी तो सूखा समात हो जाएगा ये इन्होंने एक बात कहे दी ठीक है अब आगे हम देखते हैं किसी अन्य अक्षेतर में क्या हुआ कि सूखा समात हो गया वहां पे सूखा नहीं रहा तो इसका अर्फ क्या निकला कि वहां पे वर्षा हुई है आता है वहां लाइन हमने ये समझी पहली लाइन के दवारा हमने दूसरी लाइन का अर्थ निकाला ठीक है तो इसे हम क्या कहेंगे निगमनातमक में हम क्या करते हैं किसी एक बात को लेते हैं और उसके दवारा किसी अन्य बात का हम अर्थ निकालते हैं एक सीरे से लेके दूसरे सीरे पर हम पहुंचते हैं उसमें हम कहते हैं निगमनात्म कहते हैं तो यहां पे इसका जो अंसर होगा दोस्तों ए हो जाएगा निगमनात्म कहीता तो भास इसका अंसर हो जाएगा तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे लगी होगी और अगर आपको ये वीडि और नहीं किये तो जल्दी से जल्दी आप हमारी एप को भी डाउनोड कर लीजिए थैंक्यू दोस्तो अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से करने के लिए हमारा पेड़ कोर्स भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के श्टरी नोट्स देते हैं इसके साथ साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे कि आज तक रिसर्च के कोशन आ चु